हमारा आज का novel iqra Sagheer Ahmad का एक रिक्वेस्टेड और Complete novel है जिसका नाम है RidaeArzoo। So let's start. Qandeel बीबी, बाहर अशरफ साहब के दोस्त कोई अहम पैगाम लाए हैं, वो बुला रहे हैं आपको। मुझे? मगर उसने सरासीमा अंदाज में खड़े होकर अपने पीले सूट पर निगाह डाली जो उपटन की खुशबू से महका हुआ था और जाबजा उस पर उपटन के छोटे छोटे धब्बे भी सूख कर नुमाया हो गए थे। देर ना करें बीबी, बहुत जल्दी में हैं। वो साहब कह रहे थे कंदील बीबी से कहो पाँच मिनट के लिए बात कर लें, बहुत परेशान और फिक्रमंद हैं वो। मुलाजमा परेशानी से गोया थी। इलाही खैर, अब जबकि उन्हें बारात लेकर पहुंचने में देर ही कितनी रह गई है। ऐसे हसास वक्त पर किसी अजनबी का, उनके दोस्त का पुरइसरार सा पैगाम लाना उसे हवास बाख्ता करने लगा। ठहरो, मैं चच्ची जान को साथ ले लेती हूँ। उसने स्याह चादर ओढ़ते हुए इस तरह भी लहजे में कहा। ऐसा गजब ना करना बीबी जी, आपसे ही करने वाली कोई ख़ास बात होगी। जभी तो उन साहब ने सख्ती से ताकीद की है कि बहुत खामोशी से आपको बुलाकर लाऊं, किसी और को मालूम ना हो। बड़ी बेगम साहिबा की आदत आप जानती हैं, घर मेहमानों से भरा हुआ है। मुलाजमा हवास बाख्ता नजर आने लगी। अच्छा, उसने गुमगू हालत में परेशान सी निगाह सामने चरपाई पर दवाइयों के ज़ेरे असर नींद में डूबी माँ के कमज़ोर, जर्द, बीमार चेहरे पर डाली, जैसे फैसला ना कर पा रही हो कि जाना सूदमंद रहेगा। चलें जी, वक्त नहीं है, कोई इधर आ जाएगा तो फिर आप जा नहीं सकती। शम्मो, तुम जानती हो ना उन्हें? उसने पाँव में काली चप्पल पहनते हुए इस्तफसार किया। हाँ जी, काफी शरीफ आदमी है, सूरत से मुझे भला मानस लगता है। उसकी ज़बान इकरार जबकि आंखें इनकार कर रही थीं। अशरफ साहब बारात लेकर पहुंचने वाले थे। उनके नाम की मेहंदी उसके हाथों में सजी हुई थी। उसके तन पर सजा पीला जोड़ा उपटन से महकता उनके नाम का था। वो ताहयात उनकी बीवी बनने वाली थी, हमेशा के लिए उनकी तहवील में जाने वाली थी। महज चंद घंटों की मसाफत थी दरमियान में। ये दोस्त, अजनबी, पुरइसरार पैगाम, उससे तन्हा और सबकी ला इल्मी में मिलने की ख्वाहिश। उफ, हुआ क्या है परवरदिगार, अशरफ साहब खैरियत से हूँ। उसकी ज़ात अंदेशों के भंवर में डोल रही थी। साहब जी आ गई कंदील बीबी। मुलाजमा जो बहुत होशियारी से उसे कोठी के अकबी गेट से निकाल कर लाई थी, तंग गली के इख्तिताम पर सिल्वर ग्रे कार की बैक से टेक लगाए, होठों में सिगरेट दबाए, बाएं हाथ की शहादत की उंगली में की रिंग घुमाते नौजवान से मुखातिब हुई, जो उन दोनों को आता देखकर काफ़ी मुस्तादी से अलर्ट हुआ था।
डार्क ग्लासेस में पोशीदा उसकी आंखें सियाह चादर की ओट में छुपे चेहरे पर मरकूस हुई थी। छोटे से घूंघट से सिर्फ उसकी सतुआं खड़ी ऊंची नाक झलक रही थी। आप कंदील यावर हसन हैं? ब्लू जीन्स वाइट शर्ट में मलबूस उस दराज कद शानदार पर्सनालिटी वाले शख्स ने अपनी भारी और गूंजदार आवाज़ में पूछा, जैसे तस्दीक करना चाहता हो कि वो कंदील ही है या कोई और। जी, आप कौन हैं? अशरफ साहब ने बाकी मांदा अल्फाज उसके होठों से बाहर न निकल सके, क्योंकि बहुत सरत से उस शख्स ने जेब से रुमाल निकाल कर उसकी जानिब बढ़कर एक हाथ से उसका मुंह बंद करके रुमाल नाक पर रख दिया था। उसकी गिरफ्त फौलादी थी। इस अचानक अफ्ताद पर वो संभल न पाई थी। उसकी गिरफ्त से निकलने के लिए वो चंद लम्हे मज़ाहमत कर पाई थी, मगर फिर बेबस हो गई थी। नाक और होंठों पर जैसे किसी नशा आवर दवा में तर रुमाल की तासीर ने उसे लम्हों में बेहोश करके इर्द गिर्द से बेनियाज कर दिया था। वो किसी दरख्त से टूटी शाख की तरह उसके हाथों के हलके में ढेर हो गई थी। उस नौजवान ने उसे कार की पिछली निशिस्त पर लिटाकर उसकी सियाह चादर उड़ा दी थी। मुलाजमा को भारी रकम देकर कार बर्क रफ्तारी से आगे बढ़ने लगी थी। कोटी से कुछ फासले पर बैंड बाजों के बेतहाशा शोर के हमराह बारात जाती हुई नजर आई। सुर्ख गुलाबों से सजी संवरी कार में चंद लोगों के हमराह सहरा सजाए दुल्हा पर उसकी निगाह पड़ी तो पुर इसरार सी फरहत बख्श तस्कीन अमेज मुस्कुराहट उसके भरे भरे सुर्खी माइल लबों पर बेसाख्ता उभरी थी। उसने उसी लम्हे फातिहाना मगरूर और घमंडी निगाह बैक मिरर से पिछली निशिस्त पर बेसुध पड़े चादर से पोशीदा वजूद पर डाली और कार तेजी से आगे बढ़ने लगी। आपा, जवान बेटियों के होते हुए भी मैं तुम्हें काम में लगा देती हूँ तो खून जल कर खाक हो जाता है। लो भला ये कोई बात है? जवान जहान लड़कियां छत पर टिकी हैं, कभी मोहल्ले में, कभी कहीं कभी कहीं घुसी हुई मिलती हैं। माँ को घर के कामों में खपा रखा है, यहाँ तो उल्टी गंगा ही बह रही है। सफिया बैठो तो सही। अरे मैं खुद ज्यादा काम नहीं करवाती बच्चियों से, ये उम्र तो आराम से सुकून से गुजार लें, फिर अगले घर जाकर तो घर के बखेड़ों में फंस कर सारी जिंदगी गुजर जाती है। औरत को ससुराल में भला कहाँ सुकून मिलता है। रजिया अपनी सादा और नर्म तबीयत के बाइस छोटी बहन से बोली, आपा मैके में करेंगी तो ससुराल में भी करने की आदत होगी ना। अभी हठ हराम और काहिल बना रही हो तो आगे जाकर तुम्हारा वो नाम रोशन करेंगी कि थू थू होगी तुम्हारी तरबियत पे। हाँ सच कह रही हूँ।
हमने क्या काम नहीं किया? मैके में भी घर संभाला, गुर्बत के बाइस अब्बा का सहारा बनने के लिए, अम्मा की फ़िक्र कम करने के लिए घर बैठकर लोगों की सिलाइयाँ भी की, कपड़ों की, कपड़े काट कर स्वेटर बुनकर भी घर बैठे मजदूरी की। शादी के बाद ससुराल में भी एड़ियां रगड़ रगड़ कर दिन गुजारे हैं। अब जाके बेटे होनहार और काबिल निकल गए तो दिन अल्लाह ने फेरे हैं। मगर फिर भी मैंने बेटियों को अपने चलन पर ही चलाया है। पैसा आ जाने से मजाज नहीं बिगड़ने चाहिए। सिलाई कढ़ाई, खाने पकाने, घर की सफाई, गर्जे के हर काम में ताक कर रखा है उन तीनों को। अब तो अपने हाथ से मैं भली भी ना फोड़ूं। तीनों के काम बांट रखे हैं, मजाल है जो कभी आपस में काम पर सुस्त पड़ जाएं। मगर तुमने तो आपा बिल्कुल ही अंधेर मचा रखी है, घर में मुझसे बर्दाश्त नहीं होता ये। सफिया बेगम बड़ी बहन के करीब बैठते हुए तेज और नागवार लहजे में महवे गुफ्तगू थी, जबकि रफिया के होंठों पर मुस्कुराहट थी। सफिया छोटी होने के बाइस उनकी लाडली और चहीती बहन थी। उनकी मोहब्बत में ही वो भांजियों को सख्त सुस्त कह रही थी। सफिया, जब तो मैंने ढील दे रखी है। हम मैके से मेहनत तो मुशक्क़त करते आए थे, ससुराल आकर और ज़्यादा मशीन बन गए थे। अब मैं चाहती हूँ बेटियों को कम अज़ कम अपने घर में तो आराम करने दूँ। अरे रहने दो आपा, आजकल की बच्चियां हमारी तरह मोम की नाजुक नहीं हैं। ससुराल में कदम रखते ही हर शय पर कब्जा जमा लेती हैं। ससुराल वालों की खिदमत तो क्या करेंगी, उल्टी अपनी खिदमत करवाने लगती हैं। ओहो, खाला जान आई हुई हैं। अस्सलाम वालेकुम खाला जान, कब आई? ऊपर सीढ़ियों से उतरती अफशीन ने सर पर दुपट्टा डालते हुए मुस्कुराकर सलाम किया। तुम्हारी बला से कभी भी आऊं, तुम्हें कौन सा ख्याल है खाला का? वो नाराजगी से गोया हूँ। इकलौती खाला हो, ख्याल क्यों ना होगा। मैं ऊपर छत पर कंबल सुखाने के लिए डाल कर आई हूँ। मौसम तेजी से बदलने लगा है, रात को तो सर्दी लगने लगती है, इसीलिए मैंने सोचा अभी से कंबल और लिहाफ धोकर तैयार करके रख दूं। सर्दियों में दिन छोटे हो जाते हैं, छोटे मोटे कामों में ही दिन गुजर जाता है। अफशीन उनके करीब बैठते हुए कुछ इतनी मोहब्बत से गोया हुई कि उनके चेहरे के तासुरात बदल गए। शुक्र है तुम्हें तो कुछ माँ का ख्याल है। नौरीन कहाँ है? वो भांजी को देखती हुई प्यार से बोली। नौरीन वो सामने खाला रहती है ना, उनके पोते की सालगिरह है, वहां गई हुई है, आती होगी। अफशीन चाय बना लो, बाजार से कुछ चीजें भी मंगवा लेना। अब तुम्हारी खाला को खाना खाने के बाद ही जाने दूंगी। तन्हा आई हो, बच्चियों को साथ ले आती। अफशीन के बाद वो सफिया से मुखातिब हुई थी।
नामालूम वो दिन का पहर था या रात का, जब उसने आंखें खोली थीं। चंद लम्हे बेहिसो हरकत पड़ी नीम कनूदगी की हालत में छत पर लगे फानूस को घूरती रही। ये दौरानिया चंद लम्हों पर मुश्तमिल था। फिर यकलख्त जैसे घोर अंधेरा रोशनी से जगमगा उठता है, इसी तरह उसके जहन पर इज़्तिराब व इंतशार, खौफ व घबराहट हावी हुए थे। वो झटके से खड़ी हुई। गुजरा हुआ एक एक लम्हा उसकी निगाहों में फिल्म की तरह मंजर बदलने लगा। उसे अभी भी अपने मुंह और नाक पर उस अजीब बू वाले रुमाल की गिरफ्त महसूस हो रही थी, जिसकी नागवार बू और फौलादी गिरफ्त के बाइस अपना सांस बंद होता हुआ महसूस हुआ था। और वाकई वो दम घुटने के बाइस बेहोश हो गई थी। उसने हैरान सी वहशत ज़दा निगाहें कमरे में चारों सिमत दौड़ाईं। कमरा आराइश शुदा था, कीमती पर्दे पड़े हुए थे जिससे कमरे में नीम अंधेरा था। बेड के साइडों पर रखे लैंप रोशन थे। कोई दरवाज़ा या खिड़की उसे नजर नहीं आ रही थी। उसने इज़्तिराबी और दीवानगी भरे अंदाज में पर्दे हटा कर देखे। तीन अतराफ सपाट दीवारें थीं जिन पर सिर्फ इलेक्ट्रिक बोर्ड नस्ब थे। बाईं दीवार के दरमियान में ब्राउन कलर का लकड़ी का दरवाज़ा नस्ब था। उसने दोनों हाथों से बुरी तरह दरवाजे को पीट डाला और मुतवातिर कई मिनट तक दरवाजे को धड़ाधड़ पीटती रही, पर कोई रद्द अमल जाहिर नहीं हुआ। उसकी वहशतें और परेशानियां हद से सवा हो गईं। उसने लपक कर कॉर्नर पर रखा पीतल का भारी गुलदान उठा लिया और दोनों हाथों में मजबूती से पकड़कर दरवाजे पर पै दर पै वार करने लगी। दरवाज़ा खोलो, दरवाज़ा खोलो, खुदा के लिए दरवाज़ा खोलो। वो साथ साथ चिल्लाती जा रही थी। आंसू उसके सफ़ेद रुखसारों से फिसल फिसल कर चादर पर गिर रहे थे। वो कहाँ थी? यहाँ आई कितना वक्त गुजर चुका था? उसे यहाँ लाने वाला कौन था और उसका क्या मकसद है? कई सवाल उसके दिमाग में हलचल मचाए हुए थे। माँ का ख्याल उसे बेदम करने लगा था। बीमार और लागिर फालिज से माजूर माँ का ख्याल उसे अंगारों पर दौड़ा रहा था। उसकी गुमशुदगी वहाँ क्या कयामत बर्पा कर चुकी होगी, उसे ये बखूबी एहसास था। हैरत अंगेज बात थी, बेहद आरास्ता कमरे में वॉल क्लॉक नामी कोई शय न थी, जैसे वक्त से यहाँ के मकीनों को कोई वाबस्तगी और ज़रूरत ना हो या दूसरों का वक्त ख़राब करने वालों को उसका एहसास नहीं होता। क्या बेहूदगी है ये? नॉक करने की तमीज़ नहीं है आपको? पीतल के गुलदान के धमाकों का खातिर ख्वाह असर दूसरी जानिब हुआ था। दरवाज़ा खोलकर वो कदरे दुरुस्त लहजे में मुखातिब हुआ था।
वाइट कुर्ता शलवार में उसकी पेशानी की शिकनें नुमाया थीं। सुर्ख आंखें बिगड़े तेवर जाहिर कर रहे थे। वो गहरी नींद से बेदार हुआ था। दूसरों की नींदें हराम करने वाले खुद कितनी पुरसकून नींद सोते हैं। मुझे घर छोड़ आए, खुदा के लिए मुझे घर वापस छोड़ आए। वो बुरी तरह रोती हुई आजिज़ी से फरियाद करने लगी। आप समझ रही हैं वहां सब आपकी राह में पलकें बिछाए बैठे होंगे। फूलों से, कलियों से आपका स्वागत होगा। उसके लबों पर तंजिया जहर खून मुस्कुराहट थी। रोशन ब्राउन आंखों में तमस्खुर और हकारत थी। जानती हूँ मैं, आप मेरे लिए कांटे फैला आए हैं, अंगारे बिछा आए हैं। क्या बिगाड़ा था मैंने आपका? क्यों किया ये सब? मुझे इस तरह अगवा क्यों किया आपने? आपको क्या मिला? उसकी सिसकियां गूंजने लगी। आपके हुस्न से मुतासिर होकर हरगिज़ नहीं, तमस्कुराना अंदाज में फौरन जवाब दिया गया। इंसान नहीं हो तुम, दरिंदे हो, जानवर हो। उसका इत्मीनान और तमानियत से निखरा चेहरा उसे मुश्तइल कर गया। Shut up, shut your mouth. मैं ऐसा तर्ज गुफ्तगू बर्दाश्त करने का आदी नहीं हूँ। लहजा दुरुस्त करो अपना। मुझे आदाब गुफ्तगू सिखाने से पेशतर आप खुद आदाब इंसानियत, एहसास इंसानियत सीखिए। इस कदर जलील, घटिया, इंसानियत से मुबरा काम करने के बावजूद आप खुद को इंसान समझ रहे हैं। तुफ है आप पर। अभी आपका दिमाग आउट ऑफ कंट्रोल है, सो मजबूरन मुझे आपकी बकवास नज़रअंदाज करनी ही पड़ेगी। वो बेनियाजी से शाने उचका कर अंदर कमरे की तरफ बढ़ने लगा। उसने दरवाज़ा बंद नहीं किया था। वो बाथरूम था जिसके टाइल्स खूबसूरत थे। काफ़ी वसी और स्टाइलिश अंदाज का बाथरूम था, जिसके दूसरे दरवाजे से एक और कमरा नजर आ रहा था। दो कमरों के दरमियान में ये बाथरूम था और दोनों दरवाजे बंद होने के बाइस उसे दरवाज़ा पीटने की आवाज़ काफ़ी देर से इसीलिए सुनाई दी थी। उसकी समझ में अब आया। आपको बिल्कुल भी एहसास नहीं है कितनी ज़िंदगियां आपने तबाह कर डाली हैं। जीते जी जहन्नुम में फेंक दिया है। क्या बिगाड़ा था मैंने आपका? मेरी बीमार माँ ने। क्यों किया आपने ये सब? मेरा मूड नहीं है इस वक्त बात करने का, और सवाल जवाब करते लोग मुझे वैसे भी कभी पसंद नहीं रहे। प्लीज़ आप अपने कमरे में जाएं, बिजी हूं मैं इस वक्त। वो सामने आईने के नीचे लगे शेल्फ से शेविंग किट निकाल कर उसमें पानी भरकर डिटोल के कतरे डालकर काफ़ी मसरूफ़ अंदाज में गोया हुआ। कंदील की सिसकियां, आहें, आंसू कुछ भी उस पर असर न कर सका। वो चंद साथ उसकी चौड़ी पुश्त को बेबसी और गुस्से से देखती रही। वो उसके साथ को बिल्कुल नज़रअंदाज कर चुका था, जैसे वो तन्हा हो, उसके पास कोई ज़ीरू मौजूद ही ना हो। वो पहले कमरे में जाने की बजाय बाथरूम से मुल्हिका दूसरे दरवाजे की जानिब बढ़ गई। वो उसी बेनियाजी से शेव करने में मसरूफ़ था, जैसे मुकम्मल एतमाद हो कि वो कहीं भाग कर नहीं जा सकती।
ये कमरा उस कमरे से भी ज़्यादा खूबसूरती से डेकोरेट किया गया था। सामने बेड पर ग्रीन बेड कवर पर शिकन था। कंबल ऐसा ही रखा था। साइड टेबल पर लैंप रोशन थे। दाएं लैंप के पास टेबल पर रिस्ट वॉच, सिगरेट का पैकेट, सुनहरा लाइटर और कलम के नज़दीक ही मोबाइल रखा था। कमरा नीम तारीकी में डूबा था। दबीज पर्दे चारों सिमत लटक रहे थे। उसने भाग कर सामने का पर्दा हटाया तो वो ग्लास वॉल थी। बाहर का मंजर उसके होश उड़ाने को काफ़ी था। चंद कदम के फासले पर लहराता इठलाता समुंदर अपनी शिद्दतों से उधम मचाए हुए था। ऊंची और सरकश लहरें पूरी जोर आवरी से साहिल की चमकती सुर्खी माइल जर्द रेत पर आकर शांत हो जाती थीं। धूप पूरी तरह फैली हुई थी। परिंदे लहरों के संग बहती मछलियों का शिकार कर रहे थे। उसके दिल की धड़कनें मुंतशिर होने लगी। आंखों के आगे जैसे अंधेरा छाने लगा। धूप और सूरज यानी रात गुजर चुकी थी। सुबह का सूरज उसकी पाकीज़ा और शफाफ ज़ीस्त पर ज़िल्लत और रुसवाई के कभी ना ख़त्म होने वाले अंधेरे फैलाता तलू हुआ था। उफ, क्या क्या इल्ज़ामात की भरमार न हुई होगी। उसे रुसवा करने में कोई कसर ना रह गई होगी। चच्ची बेगम, चचा जान, उनकी फैशनेबल बेटियां पहले ही उन माँ बेटी के वजूद से नाला और दस्तबरदार रहते थे। और अशरफ साहब, उनकी इज्जत पर कैसा दाग लगा है। वो शरीफ और बाकिरदार शख्स जिसने उसके साथ उसकी माँ के वजूद को भी तस्लीम किया था। बेशक वो उम्र में उससे तीन गुना बड़े थे, मगर वो बाखुशी माँ को भी साथ रखने पर राज़ी थे और जहेज़ की भी बिल्कुल डिमांड ना थी, जो सोने पर सुहागा वाली मिसल पूरी कर रही थी। माँ जो उसकी कुल कायनात थी, उसको आराम पहुंचाने के लिए, कोई खुशी देने के लिए वो जिंदा जलने के लिए भी तैयार थी। मगर ये एकदम क्या हुआ था? मंजिल तक पहुंचने से कबल ही फिजाओं में मुअल्लिक हो गई थी। उसके दिलो दिमाग में ऐसा दर्द यकलख्त उठा था कि वो तेवरा कर नीचे गिरी थी। सर बेड के कोने से टकराया था। साइड टेबल पर रखा शीशे का पानी से भरा जग और ग्लास छनाके से नीचे गिरे थे। शोर की आवाज़ पर उसने चेहरा धोते हुए चौंक कर दरवाजे से अंदर झांका था और नल यूं ही बेसन में खुला छोड़कर बौखला कर अंदर आकर उसकी तरफ बढ़ा था। वो टेढ़े मेढ़े अंदाज में पड़ी थी। उसके माथे से खून निकलकर लाइट ग्रीन कार्पेट में जज्ब हो रहा था। उससे कुछ ही फासले पर शीशे के जग के टुकड़े बिखरे हुए थे। नूरीन, इस उम्र में मुझे रुसवाइयों की दलदल में फंसाएगी? कुछ तो अल्लाह के कहर से डर। मैं कोई गलत बात नहीं कर रही हूँ। मुझे एक बार नहीं हजार बार इनकार है इस रिश्ते पर। मरकर भी मैं नहीं मानूंगी। नौरीन के लहजे में बगावत, हद दर्जे खुदसरी, खुद पसंदी बोल रही थी। अभी तुम बच्ची हो, नहीं समझ सकती अपना अच्छा बुरा। ऐसी बातों का तजर्बा वक्त गुजरने के साथ साथ आता है।
और फिर राहील जैसे होनहार और लायक लड़के तो आजकल कहाँ मिलते हैं आसानी से। दोनों बहनें घर में राज करना, फातिमा तुम्हारी सगी फुप्पो हैं, उसकी पसंद और तुम्हारे मरहूम बाप की ख्वाहिश पर यह रिश्ता, बल्कि तुम दोनों बहनों के रिश्ते बचपन में ही तुम्हारे बाप ने तय कर दिए थे। अब क्या अपने मरे बाप की ख्वाहिश का भी एहतराम नहीं करोगी? उन्होंने नई उम्मीद से बेटी के बागी चेहरे की तरफ देखा। इन तीन दिनों में वो कितनी अजनबी और अज़हद गुस्ताख और बदलिहाज हो गई थी। उस बेटी पर तो उन्हें बेहद एतमाद और फ़ख्र था। उन्होंने कभी उसे किसी बात पर नहीं टोका था। मोहल्ले में वो सारा दिन घूमती रहती थी, सहेलियों के साथ बाजार जाती, शादी, मंगनी, दीगर तकरीबात में वो बहुत एहतमाम से शरीक होती। उन्होंने कभी कोई बासपुर्स नहीं की। उनकी मोहब्बत के आगे भाइयों ने भी ऐतराज़ नहीं किया। अब तो घर में बहू भी आ गई थी। वो पीछे से कुछ भी कहती रहे, मगर मुंह दर मुंह उन्हें भी जुर्रत न हुई कुछ भी कहने की। उन्हें अपनी बेटी पर बेहद मान था। वो अपने मैके में बेहद घुटी फिजा में रही थी। बाप बहुत सख्त मजाज थे। माँ को लड़कियों का घर से निकलना बिल्कुल पसंद नहीं था। ससुराल में भी उन्हें ऐसा ही माहौल मिला था। उन्होंने तहैया कर लिया था वो अपनी बेटियों को ऐसा हब्स ज़्यादा माहौल नहीं देंगी जो उनमें तिश्नगी और महरूमी को जन्म दे। अफशीन नूरीन से दो साल बड़ी थी और बहुत जिम्मेदार और हसास थी, जबकि नूरीन दो भाइयों और एक बहन से छोटी थी और बहुत नटखट और शौक मजाज थी। उसकी तबीयत बागो बहार थी, अज़हद मुंह फट और साफ गो थी वो। तीन दिन पहले उनकी नंद फातिमा आई थी अपना मुद्दा बयान करने कि वो अफशीन और नूरीन को ब्याह कर ले जाना चाहती हैं, क्योंकि दोनों की मंगनी बचपन में ही फातिमा के बेटों से हो गई थी। उन्होंने बेटियों और बहुओं और बहन और बहनोई से मशवरा करके एक माह बाद की तारीख दे दी और जब से ही नौरीन के जौहर खुल रहे थे। मोहल्ले में रहने वाले लड़के यावर हसन से वो नामालूम कब से मोहब्बत की पतंगें बढ़ा रही थी, पींगें बढ़ा रही थी। जिस बेटी को वो बहुत मासूम और भोली समझती थी, उसने बेहयाई और बेगैरती के रंग खुद पर इस कदर चढ़ा लिए थे कि उन्हें दो दिन तो यकीन ही नहीं आया कि ये उनकी वो बेटी थी जिसे वो आज तक नन्ही बच्ची समझती रही थी। उसने सिरे से इस मंगनी को मानने से ही इनकार कर दिया था, शादी करने को तैयार न थी। उन्होंने प्यार से, गुस्से से, रोब से, हर तरीके से उसके सर से इस इश्क के भूत को उतारने की कोशिश की, मगर यावर हसन का इश्क सर चढ़कर बोल रहा था। माँ, बहन, भाइयों की सबकी मोहब्बतों पर यावर की मोहब्बत भारी थी। वो उसकी खातिर सब कुछ छोड़ने को तैयार थी। उसके लहजे में बगावत और सरकशी चट्टान की तरह अटल थी।
उन्हें ख़ानदान का नामूस ख़तरे में महसूस हो रहा था। ये कहाँ की दानिशमंदी है अम्मा? मुर्दों की ख्वाहिशों के पीछे ज़िंदा लोगों को ज़िंदा दरगोर किया जाए? और जब हमारा मज़हब, हमारी शरीयत इजाज़त देती है लड़कियों को अपनी पसंद और नापसंद का इख्तियार देने की, फिर क्यों हमारे मुआशरे में ऐसी ज़ालिमाना कार्रवाइयाँ होती हैं? लड़कियाँ कोई गाय बकरी थोड़ी हैं जिन्हें जिस खूंटे से चाहे बांध दिया जाए। ये सारी ज़िंदगी का मामला है। मैं चंद लम्हे अपनी नापसंदीदा चीज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। नापसंदीदा शख्स को सारी ज़िंदगी शौहर के रूप में किस तरह बर्दाश्त करूंगी? माँ बाप कभी औलाद का बुरा नहीं चाहते। शरीयत मानने से मैं इनकारी नहीं हूँ, मगर ऐसे फैसले अपनी औलाद पर एतमाद और मान के सहारे किए जाते हैं कि औलाद अच्छी तरह जानती है। उसके लिए वही मुंतखब किया जाएगा जो उसके लिए बेहतरीन और सूदमंद होगा। और ऐसे फैसले कभी बुरे साबित नहीं होते। ये इश्क और मोहब्बत कभी मंजिल पर नहीं पहुंचाते बेटी। ये वो राह है जिस पर जो चला है कभी भटक कर सहराओं जंगलों में गुम हो गया है या लोगों से पत्थर खाकर दीवानगी का लक़ब पाकर जख्म जख्म भटकता रहा है। और आजकल का इश्क तो महज वक्त गुजारी है। शादी के बाद कभी सोचोगी भी तो खुद अपनी बेवकूफ़ी पर हंसोगी। ये ऐसी मोहब्बत नहीं है, तुम मुझे बहलाओ ना अम्मा। मैंने कह दिया कि मैं सिर्फ यावर की हूँ और ना ही मुझसे ये मुनाफ्कत होगी कि दिल यावर के पास हो और जिस्म राहील के हवाले कर दूँ। पहलू में मेरे राहील हो और तसव्वुर में यावर हो, ऐसा नहीं हो सकता अम्मा। जिसको दिल दिया है जिस्म भी उसी के सपुर्द करूंगी। वो बेबाकी से निडर अंदाज में बोली थी। बेगैरत, बेहया, बेअदब, शर्म से डूब मरने का मुकाम है। माँ और बहन के आगे ऐसी बेहुदा बेलगाम बकवास कर रही है। शर्म हया बिल्कुल ही बेच खाई है नामुराद ने। बेटी के मुंह से निकले नाजेबा अल्फाज उनके बाहया खून में आग सी लगा गए थे। उन्होंने गुस्से से बेकाबू होकर कई थप्पड़ उसे लगाए और दुख और गुस्से से अपना सीना पीट कर रोने लगी। अम्मा ऐसे मत करो। अफशीन उनसे लिपट कर रोने लगी। वो भी नौरीन को समझाने में नाकाम रही थी। अगर मेरे टुकड़े टुकड़े भी कर दोगी अम्मा तो हर टुकड़े से यावर यावर की सदा उठेगी। मेरे किस गुनाह की सजा है तू? आज बहुएं घर पर नहीं हैं, कल जब उनके कानों में ये बातें पहुंचेंगी तो देखना कैसे बात कहाँ कहाँ फैलेगी। खानदान की इज्जत सदियों में बनती है और मिट्टी में रुलने के लिए एक लम्हा ही काफी होता है। क्या लोगों को मैं मुंह दिखाऊंगी, मुझे मौत क्यों नहीं आ जाती? क्या हुआ अम्मा? बड़े भाई लाल बबू का चेहरा लिए अंदर आए। उनका सख्त लहजा, शोले उगलती आंखें तख्त पर अकड़ कर बैठी नौरीन पर थीं। उनके गुस्से और जलाल से सारा घर ही कांपता था। उन्हें अचानक अंदर आते देखकर दुपट्टे में मुंह छुपाए रोती हुई अम्मा घबरा कर खड़ी हो गई। अफशीन का डर के मारे जिस्म थर थर कांप रहा था, जबकि नौरीन के चेहरे पर लम्हा भर को खौफ उभरा था, मगर फिर वो नॉर्मल हो गई।
क्या ड्रामा कर रही हो? क्या बुराई है राहील में? अम्मा की तरफ देखते हुए उन्होंने खुद पर जब्त किया। अच्छा हुआ आपने सब कुछ सुन लिया है भाईजान, मैं यावर को पसंद करती हूँ, राहील पसंद नहीं है मुझे। अरे कुछ तो शर्म कर, भाई के आगे क्या ऑल फॉल बक रही है। अम्मा से रहा ना गया। बोलने दे अम्मा, इसे बोलने दे, यह हमारा प्यार और एतमाद बोल रहा है। मैं राहील से शादी हरगिज़ नहीं करूंगी, ये मेरा फैसला है भाईजान, और ये मेरा आखिरी फैसला है। उनकी नरमी उसे और निडर कर गई। अम्मा देखा आपने, सफिया खाला जब भी आई उन्होंने यही समझाया कि लड़कियों को इतनी ढील ना दो। हमने भी कई मर्तबा आपको समझाना चाहा, मगर हर दफा आपने हमारे बोलने से कबल ही जबान बंद कर दी। आपकी नाक के नीचे ये सब करती रही और आपकी आंखें बंद रहीं। हैरत है अम्मा, मैंने तो सुना था बेटियां जवान हो जाएं तो माएँ उनके हर कदम की निगरानी करती हैं, उनके चेहरे पर फैलते तमाम रंगों से आशना होती हैं। फिर ये क्या हुआ है अम्मा? ये बेधड़क बिला खौफ हमारी इज्जत पामाल करती रही और आप बेखबर रही। उसकी आंखों पर बेहयाई बेगैरती की पट्टी बंध गई है। शादी होने में चंद दिन बाकी हैं और इसकी इतनी हिम्मत हो गई कि शादी से इनकारी है। मैंने एतमाद किया था, मुझे क्या मालूम था मेरा खून ही मुझे डस लेगा। वो आंसुओं के दरमियान बोली, तुमसे तो मैं बाद में निपट लूंगा, पहले उस जलील आदमी का सांस बंद करके आता हूँ जिसकी शय पे तेरी आंखों से शर्म हया मफकूद हुई है। इतनी बुरी तरह मारूंगा उसे कि उसकी आने वाली सात नस्लें भी किसी लड़की की तरफ निगाह उठाने की जुर्रत नहीं करेंगी। और तुम्हारा तो मैं वो हशर करूंगा कि मौत भी कांप उठेगी। वो खून के आलम में किचन से छुरी लेकर निकले। उनकी आंखों में खून उतरा हुआ था, गैरत से खून जोश मार रहा था। अम्मा रोती हुई उनको बाजू से पकड़ रही थी। अफशीन बुरी तरह चीखती रोती उनके कदमों में लिपट गई थी। चीखो पुकार सी वहां मच गई थी। वो जुनूनी अंदाज में खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रहे थे। अम्मा और अफशीन रोते हुए हजियानी अंदाज में उन्हें वास्ते दे रही थी। उनके खानदान पर अजाब टूटने वाला था। बेटी की जिद और रुसवाई, यावर का कत्ल, बदनामी ही बदनामी थी। अम्मा उन्हें दरवाजे तक जाने से रोकते हुए बुरी तरह हाँप गई थी। अफशीन उनके कदमों से लिपटी घिसटती हुई बढ़ रही थी आगे। उनका जुनून कम नहीं हो रहा था। अल्लाह के वास्ते अफशीन के आंसू, सिसकियां, मिन्नतें कोई कारगर साबित नहीं हो रही थी। रुक जाएं भाईजान, मैं रहील से शादी करने के लिए तैयार हूं। उन्हें दरवाजे तक पहुंचते देखकर खामोश खड़ी तमाशा देखती नूरीन सपाट लहजे में गोया हुई। वो रुक गए थे। अम्मा और अफशीन उनको लेकर अंदर आ गई थीं और समझा बुझाकर उनका गुस्सा कम करने की कोशिश कर रही थीं।
आपको मुझसे वादा करना होगा, आप कभी यावर को मामूली सी भी तकलीफ नहीं पहुंचाएंगे। आपकी बनाई हुई कुर्बान गाह पर अपनी भेंट यावर की जान के सदके मैं दे रही हूँ। वो रोती हुई गुस्ताख लहजे में उनसे गोया हुई। उसके चेहरे पर उनके लिए नफरत ही नफरत थी। अम्मा, इसको कहते मेरे सामने से दफा हो जाए और मेरे सामने आने की कोशिश भी कभी ना करे। मुझे भी आरज़ू नहीं है आपकी सूरत देखने की। मेरी बद्दुआ है आपके यहाँ बहुत सारी बेटियां हों और जब उनकी शादियां हों तो वो भी मेरी तरह ज़बरदस्ती बेजा असूल और ख़ुद साख्ता रवाजों की भेंट चढ़ाई जाएं। फिर आपको मेरा दुख महसूस होगा, इसलिए कि आप मेरे बाप नहीं भाई हैं। हाँ, यही तो दुख है मुझे, यही तो एहसास मेरे पाँव की जंजीर बन गया कि तू मेरी बेटी नहीं बहन है। खुदा की कसम, अगर बेटी तुझ जैसी हुई ना तो उसे जिंदा जमीन में दफन कर दूंगा। तुझ जैसी बेटियों पर आन और आबरू नहीं दी जाती, बल्कि खानदानी नामूस पर तुम जैसी बेटियों को कुर्बान कर दिया जाता है। कुछ और लड़कियों ने ये चलन अपनाए तो लोग बेटियों को जिंदा दफन करना शुरू कर देंगे। बेटियां बाप भाइयों के ऊंचे शिमले में जड़ा कोहे नूर होती हैं, कदमों तले आता अजरा पत्थर नहीं। अम्मा, अब इसके कदम घर से जब ही निकलेंगे जब ये डोली में बैठने जाएगी। कब तक चलेगा आपका ये प्रोग्राम? उसने सर्द और खुश्क नागवारियत और बेजारियत से लबरेज लहजे पर सर उठाकर ना देखा और ना ही जवाब दिया। अलबत्ता आंसुओं की रवानी में मज़ीद इजाफा हो गया। बहरहाल मर्जी है आपकी, जब नाश्ते को दिल चाहे तो कर लीजिएगा। किचन में मौजूद रेफ्रिजरेटर में तमाम सामान मौजूद है। सील बंद डब्बों में फिश चिकन मौजूद है जो आप खाना चाहें। उसके माथे पर चोट गहरी आई थी। फर्स्ट एड बॉक्स यहाँ मौजूद था। उसने महारत से ड्रेसिंग कर दी थी और अपने बेड पर ही उसे लिटा दिया था। वो बेहोश थी, मगर जल्द ही उसे होश आ गया। फिर जो उसने बेड पर घुटनों में चेहरा छुपा कर रोना शुरू किया तो घंटों गुजर गए। वो दूसरे कमरे में था। वक्तन फवक्तन उस पर नजर भी आकर डाल जाता था और उसकी हालत हनूस देखकर बेजारी से पलट जाता। सुबह से अब दोपहर ढलने वाली थी। उसने कुछ नहीं खाया था। अब जो उसने खाने को कहा तो जल गई। जहर खाने के काबिल रह गई हूँ, जहर ला दे वो खाऊंगी। वो हसियानी अंदाज में चीखी। जरूर शौक फरमाइएगा, मगर यहाँ नहीं। वो उसी धीमे और सर्द लहजे में गोया हुआ। मैंने क्या बिगाड़ा है आपका, क्यों लाए हैं आप यहाँ? कुछ फैसले कुदरत के होते हैं जिन्हें अंजाम देने के लिए तकरीर किसी बंदे का इंतखाब करती है। मैंने वही किया जो मुझे करना चाहिए था और अपने किए पर मैं कतई शर्मिंदा या नादिम नहीं हूँ।
मुर्दा ज़मीर और ईमान फरोश लोग कतई शर्मिंदा होना नहीं जानते। शट अप, मैं आपके साथ बेहद रियायत कर रहा हूँ। मुझे हद से तजावुज़ करने पर मुश्तिल ना करो। वो एकदम बिफरा उठा था। फिर लंबे लंबे डग भरता दरवाज़ा जोरदार आवाज़ से बंद करता चला गया। जर्द धूप ढल रही थी। शाम ने अपना गुलाबी आंचल आहिस्तगी से फैलाना शुरू कर दिया था। ग्लास वॉल से नजर आते समुंदर की लहरों में सूरज ढलने के साथ साथ शिद्दत आती जा रही थी। दूर उफक पर परिंदों की कितारें अंधेरा फैलने से कबल अपने आशियानों की सिमत महव परवाज़ थीं। वो बहुत हसरत भरी निगाहों से उन आज़ाद फ़िज़ाओं में परवाज़ करते परिंदों को देख रही थी। काश कि मैं भी आज़ादी से अपने मस्कन की तरफ लौट सकती। बिलाशुबा वहाँ मेरे लिए अब कोई गुंजाइश ना होगी, मगर मेरी माँ को अब भी मेरी ज़रूरत होगी। सुबह से अब तक वो फरार की तमाम कोशिशें करके नाकाम हो चुकी थी। तमाम गेट्स लॉक थे। उसने सामने मौजूद शीशे की वो दीवार भी तोड़ने की कोशिश की थी, मगर उस पर ज़र्ब लगाकर उसे मालूम हुआ वो शीशा नहीं बल्कि आला क्वालिटी का प्लास्टिक था, जो बज़ाहिर बहुत नाजुक और शफाफ शीशा नज़र आता है, मगर हाथ लगाने से महसूस होता है पत्थर की तरह सख्त तरीन है। कमरे के बराबर लाउंज था और उससे मुंसलिक किचन था। सब में ऐसे ही प्लास्टिक के शीशे लगे हुए थे। वो मायूस होकर बैठ गई थी। वो दोबारा कमरे में नहीं आया था। सुबह से शाम हो रही थी। वो रात से भूखी प्यासी थी, मगर भूख प्यास सुकून से वो मावरा हो चुकी थी। शिद्दत गिरिया से सूजी आंखों में बीमार और माजूर माँ का वजूद जैसे मुंजमिद होकर रह गया था। उसे अब कुछ भी याद नहीं था सिर्फ माँ के सिवा। फालिज ज़दा माँ का तमाम काम वो किसी शीर ख्वार बच्चे की तरह खुद करती थी। उनका निचला हिस्सा बिल्कुल पत्थर बनकर रह गया था, जिससे वो हरकत ना कर सकती थी। वो फैक्ट्री से आकर उनमें मसरूफ़ रहती थी। अब जबकि एक रात एक दिन गुजरने के करीब था, कौन उन्हें संभाल रहा होगा? माँ की बेबसी और तकलीफ का ख्याल नए सिरे से उसमें बेदार हुआ था। वो किसी बिफरी शेरनी की तरह जुनून में उठी थी। दबे कदमों से चलती हुई खुले दरवाजे से अंदर झांका। वो इर्द गिर्द से बेखबर बहुत इन्हमाक से टेबल पर फाइल्स फैलाए कुर्सी पर बैठा था। उसका सर झुका हुआ था। हाथ में मौजूद गोल्डन पेन तेजी से चल रहा था। कमरे में भारी पर्दों के बाइस नीम अंधेरा था। टेबल पर जलते लैंप से निकलती मध्यम रोशनी में वो लिखने में मसरूफ था। उसकी पुश्त को वो कहर आलूद नफरत भरी नजरों से देख रही थी। कितना बेहिस, संग दिल, बेरहम इंसान था। दूसरों को आग में धकेल कर कितना बेपरवाह और शांत था।
लम्हे के हजारवें हिस्से में उसने खौफनाक फैसला कर लिया। बाथरूम में डेकोरेट संगे मरमर का गुलदान उसने खामोशी से उठाया और आहिस्तगी से उसकी तरफ बढ़ने लगी। उसकी आंखों में दीवानगी थी। दबीस कारपेट पर उसके कदमों की आवाज़ नहीं उभर रही थी। वो उसके सर पर पहुंच गई। उसके लिबास से निकलती उपटन और मेहंदी की बू ने उसे गालिबन उसकी मौजूदगी का एहसास दिलाया था। उसने चौंक कर पीछे मुड़कर देखने की कोशिश की थी और उसी लम्हे संगे मरमर के भारी भरकम गुलदान के पै दर पै तीन बार उसके सर पर कयामत तोड़ चुके थे। वो कोई आवाज़ निकाले बगैर कुर्सी से नीचे गिरकर ढेर हो गया था। खून तेजी से निकलकर उसके चेहरे और गिरेबान में जज्ब हो रहा था। कंदील ने एक लम्हे को खौफजदा निगाहों से उसके खून से रंगीन चेहरे और शर्ट को देखा, फिर तेजी से उसकी शर्ट की पॉकेट से मेन गेट की चाबी निकालकर बर्क रफ्तारी से वहां से भाग गई। की होल में चाबी घुमाते ही गेट खुल गया था। वो गेट बंद किए बगैर बाहर आ गई। घबराई मुतहविश निगाह उसने चारों सिमत दौड़ाई। सामने समुंदर था, पीछे रेत ही रेत थी। ऊंची नीची जगहों पर टूटी फूटी पहाड़ियों, बेरंग बदहाल झाड़ियां उगी हुई थी। उसने बेतहाशा रेत की तरफ भागना शुरू कर दिया। वो इस इलाके से नावाकिफ थी, रास्तों से बेखबर थी। उसे सिर्फ इस कैद से रिहाई चाहिए थी, उसकी गिरफ्त से आज़ादी चाहिए थी जो अभी तक बहुत शरीफ और नफ्स बाकिरदार साबित हुआ था, मगर उसके किरदार पर रुसवाई और जिल्लत की स्याही फैला चुका था। रेत पर भागना दरकिनार उससे चलना दुश्वार हो रहा था। कदम रेत में धंस रहे थे और कई जगह भागने की कोशिश में वो बुरी तरह गिरी थी, मगर वो जल्द अज जल्द यहाँ से भाग जाना, दूर निकल जाना चाहती थी। सूरज डूब चुका था। गुलाबी शाम की गुलाबियां रात की स्याही में तब्दील हो रही थीं। तेज हवा में खुनकी बढ़ती जा रही थी। समुंदर का शोर बुलंद से बुलंदतर हो रहा था। लहरों की जोर आवरी साहिल को रोनती हुई रेत के मैदान की सिमत बढ़ती आ रही थी। वो सुर्ख ईंटों से बना खूबसूरत कॉटेज उसकी निगाहों से ओझल हो गया था। वो चादर को संभालती गिरती पड़ती आगे बढ़ रही थी। ये रेत का ऊंचा टीला था और यहाँ से समुंदर ढलवान की सूरत में नीचे बह रहा था। उसने रास्ते में पड़े पत्थर को पकड़कर सांस दुरुस्त करना चाहा। उसी दम उसे महसूस हुआ जैसे रेत उसके कदमों के नीचे से लम्हा बलम्हा सिरकती जा रही है। उसने संभलने की कोशिश की मगर बेसूद। उसका जिस्म तेजी से रेत में धंसे जा रहा था, जैसे कोई ताकत, कोई बला उसे पकड़कर अंदर की जानिब खींच रही हो। उसे महसूस हुआ लम्हे भर में वो रेत में दफन हो जाएगी। खौफ और दहशत से उसकी चीखें निकलने लगी।
अम्मा मेरे साथ अच्छा नहीं कर रही आपी, एक दिन बहुत पछताएंगी, अम्मा और भाई भी। नूरीन, खुदा के लिए अब तो अकल के नाखून लो। अम्मा या भाई कोई भी तुम्हारा दुश्मन नहीं है। खुद सोचो, यावर अपने घर वालों के लिए नापसंदीदा शख्स है, काहिल, हट हराम, कामचोर, मेहनत से जान छुड़ाने वाला आदमी जो खुद जवान और तवाना होने के बावजूद माँ बाप का दस्ते नगर हो, वो भला बीवी को किस तरह खिला सकता है? बल्कि भाईजान ने यह भी इंकशाफ किया है कि वो जुआ भी खेलता है और नशा भी करता है। तुम क्यों जानबूझकर कुएं में छलांग लगाना चाह रही हो? अफशीन ने बहन को समझाना चाहा। मर्द कारोबार औरत के नसीब से करता है। भाईजान और छानबीन करें, उन्हें मालूम होगा उसमें दुनिया भर की बुराइयां हैं। हाँ, वो जैसा भी है मुझे कबूल होता। उन लोगों ने इसीलिए यावर से शादी नहीं की कि वो काहिल और कामचोर है। कल को उनके दर पर आकर मुझे हाथ फैलाना पड़ता। हाँ, मैं भूखी मरती मगर कभी उनसे भीख मांगने ना आती। उसके लहजे में नफरत थी। नूरीन, ये तुम हो, इस घर की बेटी? सच कहते हैं भाईजान, यावर ने तुम्हें बागी बेमुरव्वत बना दिया है। जब अपना ही सिक्का खोटा हो बेटी, दूसरे को दोष नहीं दिया जाता। बस अब खत्म कर दो इस मनहूस किस्से को। कल मायों है, मेहमान आज से आना शुरू हो जाएंगे। अम्मा ने अंदर आते हुए उनकी गुफ्तगू सुन ली थी। इस थोड़े अरसे में ही बेटी की बगावत और सरकशी ने उन्हें सदमे से बीमार और कमजोर कर डाला था। कहाँ जा रही हो तुम? नूरीन को नकसक से तैयारी करते देखकर वो घबरा कर बोली, मैं भला कहाँ जा सकती हूँ? अपने घर में ही कैदियों की तरह निगरानी में रहती हूँ। वो इस्तेहज़ाइया अंदाज में होठों पर गहरी लिपस्टिक फेरती हुई गोया हुई। अम्मा मत मुंह लगे इसके, ये पागल हो गई है। अफशीन ने उनके हवास बाख्ता चेहरे को देखते हुए बहन की तरफ नफरत से देखा, जिसका दिल माँ की मोहब्बत, एहतराम, लिहाज से मफकूद हो चुका था। मेरे घर से कदम निकालने पर पाबंदी है, मगर यावर पर तो ये पाबंदी नहीं है ना। अब जबकि मैं इस घर से रुखसत होने वाली हूँ तो आखिरी मुलाकात भी ना करूँ उससे। यावर को मैंने बुलाया है, वो आता ही होगा। नूरीन खुद पर ढेरों परफ्यूम स्प्रे करती हुई इत्मीनान से गोया हुई। उनका दिल जैसे बंद होने लगा। उन्होंने पथराई आंखों से सगी बेटी को देखा जो गैरों से ज्यादा गैर और जल्लाद हो गई थी। दिमाग दुरुस्त है तुम्हारा? क्या बक रही हो तुम? क्यों घर में खून खराबा करवाओगी? मना कर दो उस जलील इंसान को इस घर में कदम न रखे, वरना बहुत बुरा होगा। अफशीन ने उसे झंझोड़ डाला था। मुझे उससे मिलने से कोई नहीं रोक सकता। अगर वो यहाँ नहीं आएगा तो मैं उससे मिलने जाऊंगी। लाज रख ले मेरी इज्जत की। नीचे कमरों में बहुएं मौजूद हैं, दोनों भाइयों के घर आने का वक्त हो रहा है, क्यों इस घर में आग लगाना चाहती हैं? अम्मा उसे कोसने देने लगी। जो मेरे दिल में आग नहीं लग रही है वो सारे घर में, सारे जहान में लगा दूंगी। वो बल खा कर फुनकारी। बकवास बंद करो, मना करो उसे यहां ना आए। अफशीन उसे घसीटती हुई फोन स्टैंड तक ले आई। हरगिज नहीं, कोई मरे या जिए मुझे परवाह नहीं है, मेरी किसने परवाह की है? वो तिनक कर बोली।
तुझे उस किताब का वास्ता है, मना कर दे यावर को। हमारा तुझे कोई एहसास, कोई परवाह नहीं है, मगर अपने मज़हब से तो नहीं फिरी ना तू। अम्मा ने दीवार गिर रेक में रखे सुर्ख चमकीले गुलाफ में कुरान पाक हाथों में लेकर उसके आगे फरियादी लहजे में कहा। उसने चंद लम्हे उस पर आंखें मरकूज की, फिर तन फन करती नंबर डायल करने लगी। अम्मा दुपट्टे से अपने आंसू साफ करने लगी। अचानक और शदीद सर में लगने वाली ज़रबों ने उसे चंद लम्हात के लिए इर्द गिर्द से बेखबर कर दिया था। फिर सर से उठती बेतहाशा दर्द की टीसों ने उसे दस मिनट बाद होशियार कर दिया था। खून तेजी से सर से निकला था। उठकर बैठते हुए उसकी आंखों में तारे नाचने लगे थे। कारपेट उसके खून से रंगीन था। आसमानी कलर की शर्ट भी सुर्ख थी। उसने बेसन के ऊपर आवेजा आईने में अपना चेहरा देखा जो अपने ही लहू में रंगारंग भयानक लग रहा था। उसे यकदम कंदील का ध्यान आया। बेसाख्ता उसका हाथ जेब की सिमत गया और उसका खदशा दुरुस्त साबित हुआ। चाबी की अदम मौजूदगी इस बात की गवाह थी कि वो उसे ज़ख्मी करके फ़रार हो चुकी है। ये इंकशाफ उसके लिए बहुत परेशान कुन था। जल्दी से चेहरा धोकर रुमाल जख्म पर बांध कर बाहर आया था। कमरे का दरवाज़ा और मेन गेट खुले थे। उसकी पेशानी पर तरद्दुद की सिलवटें नुमाया हो गईं। दूर दूर तक आबादी यहाँ ना थी। दाएं तरफ समुंदर था, बाएं तरफ रेत के वसी टीले थे। शाम गहरी हो गई थी। हस्ब मामूल समुंदर में तुगयानी बढ़ती जा रही थी। हकीकतन इस वक्त वो बेहद हवास बाख्ता और मुतफक्किर था। अगर उस लड़की ने खुदकुशी कर ली तो, समुंदर में डूब गई तो? उसके हवास मुंतशिर हो रहे थे। वो कमज़ोर और बुज़दिल नज़र आने वाली लड़की इतनी हौसलामंद बहादुर होगी कि उसे ज़ख्मी करके भाग निकलेगी। इसका इदराक उसे होता तो वो कभी भी उससे गाफिल न होता और इस तरह परेशानी में भी मुब्तला न होता। बेकरारी और बदहवासी से वो चारों तरफ का जायज़ा ले रहा था कि अचानक उसकी निगाह सामने नीम रेत पर उभरे नाजुक कदमों के निशानात पर पड़ी। वो बर्क रफ्तारी से उस सिमत भागा। करीब के निशान लहरों ने मिटा दिए थे। दूर इक्का दुक्का निशान मौजूद थे जो उसकी रहनुमाई के लिए मददगार साबित हुए थे। वो माहिर खोजी की तरह आगे बढ़ता जा रहा था कि अचानक उसके कानों में नस्वानी चीखों की आवाज़ें आने लगीं। तेज चलती हवा में आवाज़ें काफ़ी नुमायां थीं। वो दीवाना वार उस टीले की तरफ बढ़ा था जहां से आवाज़ें बुलंद हो रही थीं। उसके सामने लर्जा देने वाला मंजर था। कंदील का आधा जिस्म रेत के अंदर धंस चुका था और बाकी धंसता जा रहा था। कंदील के होंठों से हज़ियानी अंदाज में चीखें निकल रही थीं। आंखें दहशत से फटी हुई थीं। दोनों हाथ उसके हवा में मुअल्लिक थे।
उसने तेज़ी से आगे बढ़कर उसके दोनों हाथों को पकड़ लिया। वो रेत की दलदल में फंस गई थी। वो उसे बाहर खींचने के लिए पूरी ताकत सर्व कर रहा था। वो गोया मुंजमिद हो गई थी। उसके नर्म हाथ दहशत के बाइस बर्फ़ हो रहे थे। शदीद थका देने वाली जद्दोजहद के बाद इस दलदल से आज़ाद हुई थी। वो सकते की कैफियत में बैठी थी। वो करीब ही नीम दराज अपना बेतरतीब सांस दुरुस्त कर रहा था। सर्द मौसम में भी उसके चेहरे से पसीना पानी की तरह बह रहा था। चलो, देखा अपनी बेवकूफ़ी का अंजाम। अगर चंद लम्हों की ताखीर हो जाती तो इस रेत की दलदल में तुम दफन हो चुकी होती और किसी को खबर भी ना होती। वो सर्द, तुर्श लहजे में बोला था। उसने मौत को अपने से चंद कदम के फासले से वापस पलटते देखा था। उसके हवास अभी तक खौफ के ज़ेरे असर थे। वो मौत से डरने वाली ना थी, मगर ऐसी गुमनाम मौत उसे गवारा न थी कि कोई कब्र पर फातिहा भी न पढ़ सके। वो उसके साथ साथ बेजान कदमों से चलने लगी। रात की तारीकी फैल चुकी थी। दिन की रोशनी में खूबसूरत नज़र आने वाला समुंदर खौफनाक स्याह कद आवर लहरें उड़ाता अपना पूरा खौफनाक मंजर दिखाते इतना खौफनाक लग रहा था कि उसने खौफ से झुरझुरी ली थी। शाएं शाएं चलती हवाएं, समुंदर का शोर समात पर गिरा गुजर रहा था। जाते वक्त जो लहरें उसके पाँव को छू रही थीं, उन लहरों के कद अब उसके घुटनों तक आ पहुंचे थे। थोड़ा फासला तय करके वो उसके हमराह कॉटेज के अंदर दाखिल हो गई थी। उसने जोरदार आवाज़ में गेट बंद करके लॉक लगाया था और उसे एक तरफ धकेल कर अंदर कमरे के दरवाजे पर भी लॉक लगाया। उसके तेवर बहुत बिगड़े हुए थे। उसकी शर्ट पर खून के धब्बे देखकर वो कुछ नादिम हो गई थी। ये तुम्हारी पहली गलती थी जो मैंने माफ कर दी है। अगर दोबारा ऐसी हरकत करने का सोचा भी तो सोच लेना, मैं तुम्हारा गला दबाकर समुंदर में फेंक दूंगा। वो गुर्राता हुआ अंदर चला गया और दरवाज़ा बंद कर दिया। कंदील शल होते आसाब माउफ होते सर को पकड़कर कारपेट पर बैठ गई। परसों से अब तक इतनी परेशानी तफक्कुरात की भंवर में चकराई थी कि अब सोचों ने भी करीब आने से माजरत कर ली थी। आंसू भी अंदर ही गिर रहे थे। रेत के उस आसेब ने उसकी हड्डियों को गोया कागज की तरह तोड़ दिया था, जिसमें दर्द की तपिश बढ़ती जा रही थी। उसने आंखें मूंद कर दीवार से टेक लगाई। खाना खाइए। गंभीर आवाज पर उसने हड़बड़ा कर आंखें खोली थी। जिस्मानी और जहनी पुकार ने उसे नामालूम कितनी देर गाफिल रखा था। वो खुद को मुलामत करने लगी। एक अजनबी मर्द की मौजूदगी में उसे इतना गाफिल नहीं होना चाहिए था। मुझे भूख नहीं है, उसके दोबारा मतवज्जा करने के जवाब में उसने कहा। एक नज़र उसकी तरफ देखते हुए ऑफ वाइट कलफशुदा सूट में वो खासा नुमाया और निखरा निखरा लग रहा था। सर पर अब रुमाल की जगह ड्रेसिंग नज़र आ रही थी। सेंटर टेबल पर खासा एहतमाम नज़र आ रहा था जो गालिबन उसकी गफलत के दौरान किया गया था।
मैं नखरे बर्दाश्त करने या नाज उठाने का कतई आदी नहीं हूँ मोहतरमा। ये जो कुछ मैं कर रहा हूँ ये मेरी तबीयत के खिलाफ है, मगर ये मेरा पर्सनल अफेयर था, इसीलिए मजबूरन भुगत रहा हूँ। वो सर्द मोहरी से गोया हुआ। मुझे नहीं खाना। वो मुश्तिल होकर चीखी थी, मगर कमजोरी और नकाहत के मारे आवाज धीमी थी। देखो, मुझे सख्ती पर मजबूर न करो। मेरे प्रोग्राम में सिर्फ तुम्हारा अगवा शामिल था, कत्ल या खुदकुशी नहीं। चलो उठो। उसने सख्ती से जरा झुककर उसका बाजू पकड़ा था। वो मखमली सोफे पर उसे धकेल गया। उसने सीधी बैठकर अपनी बेतरतीब होने वाली चादर को दुरुस्त किया और उसी तरह बैठी रही। खाओ, वरना मुझे ये कतई नापसंदीदा काम अपने हाथों से मजबूरन अंजाम देना पड़ेगा। पहले मुझे बताएं, मुझे क्यों लाए हैं? क्या दुश्मनी है हमसे या अशरफ साहब से? मैं तुम्हारे किसी सवाल का जवाब देने का पाबंद नहीं हूँ। खाओ खामोशी से। मैं भी आपका हुक्म मानने की पाबंद नहीं हूँ। नहीं खाना मुझे कुछ। ओके, अगर तुम यही चाहती हो तो ऐसे ही सही। वो एक झटके से उसके बराबर आकर बैठा था। उसके वजूद से उठती मसहूर कुन महक, उसके मजबूत वजीह सरापे की कुर्बत कंदील बौखला कर पीछे हुई थी। अपनी तन्हाई और बेबसी, कमजोरी का एहसास नए सिरे से जागा था। वो कल से उस शख्स के रहमो करम पर थी। वो अक्खड़ बददिमाग था, गुस्सा गुस्से वाला और जोर आवर था। उसके मजाज में शोले दहकते थे, अंग अंग में जैसे सरकशी हठधर्मी का राज था, मगर उसका किरदार बहुत मजबूत था। शाइस्तगी और शराफत उसके अंदाज से झलकती थी। उससे मुखातिब होते वक्त उसकी निगाहें इधर उधर होती थीं, मगर इस वक्त उसकी भरपूर शख्सियत उसे खौफजदा कर चुकी थी। मुबादा उसने शराफत और बेनियाजी का लबादा उतार फेंका तो वो मज़ाहमत भी न कर पाएगी। लम्हे के हजारवें हिस्से में मुतज़ाद सोचों ने उसे परेशान कर डाला। खाओ। उसके लहजे में उलझन और नागवारी थी। कांटे में फंसा चिकन उसके मुंह की तरफ बढ़ाया गया था। लहजे में कुछ ऐसी ही कत्तियत और शिद्दत पसंदी थी। उसने मैकान की अंदाज में कांटा अपने हाथ में पकड़ लिया। खा लूंगी मैं। फिर वो खामोशी से खाने लगी। उससे मुतमईन होकर वो किचन की तरफ बढ़ गया। उसका जहन फिर माँ की तरफ बहक गया। नामालूम उन्हें किसी ने दवा वक्त पर भी दी होगी या नहीं, खाना किसने खिलाया होगा। उसके हलक में लुकमा फंसने लगा। फिर उससे खाना ना खाया गया। वो भाप उड़ाती कॉफ़ी का मग उठाए अंदर आया। उसे अफसुर्दा देखकर चंद साथ उसके चेहरे पर मलाइमत छा गई थी, मगर फिर फौरन ही कोई याद, कोई मंजर उसकी निगाहों में उभरा था और उसके तेवर पहले से ज्यादा बदल गए।
मुझे उम्मीद है अब कोई अहमकाना हरकत नहीं करेंगी आप, मगर फिर भी तंबीह कर देता हूँ। उसने आगे बढ़कर ग्लास वॉल से पर्दा हटाया। बाहर घोर अंधेरा था और उस अंधेरे में समुंदर की लहरें सियाह आसेवी बलाएं लग रही थीं। मंजर कुछ इतना ही खौफनाक था कि उसने फौरन ही निगाहें झुका ली थीं। रात को समुंदर का पानी बाहर सेकंड स्टेप तक आ जाता है और इतना ताकतवर होता है कि पहाड़ को बहा कर ले जाए, और साथ ही आबी जानवरों की बहुतात होती है जिनमें आबी सांप बहुत कसरत से होते हैं। और ये सब आप मुझे क्यों बता रहे हैं? वो खौफज़दा लहजे में चीखी थी। ताकि आप फरार होना चाहें तो ये ख्याल जहन से निकाल दीजिएगा कि कोई आपको बचाने आएगा अब। वो इस्तेहज़ाइया अंदाज में कहता हुआ कॉफ़ी का मग टेबल पर रखकर बाथरूम से मुल्हिक कमरे में चला गया और साथ ही लॉक लगा लिया था। जब तुम्हें किसी और से मोहब्बत थी तो क्यों मेरी ज़िंदगी में फसाद फैलाने के लिए चली आई हो? राहील ने तेज़ निगाह मुलगजे कपड़ों और बिखरे बालों वाली नौरीन पर डालते हुए उकताए लहजे में कहा, इतने आजिज़ आ गए हो तो तलाक क्यों नहीं दे देते मुझे? उसने गुज़िश्ता दो माह के दौरान हज़ार मरतबा दोहराया हुआ मुतालबा फिर से दोहराया था। भाई के यावर को कत्ल करने के खौफ ने उसको मजबूर कर दिया था राहील की शरीक हयात बनने पर, मगर वो तहैया कर चुकी थी कि राहील को शौहर का दर्जा कभी नहीं देगी और इसका अमली सबूत उसने शादी की रात दे दिया था। राहील के कमरे में आने से कबल ही वो अपना रूप उजाड़ चुकी थी। नई ज़िंदगी की शुरुआत से सरशार सरखुशी के आलम में मुसर्रतों से शादमान गुनगुनाता हुआ वो कमरे में दाखिल हुआ तो नूरीन को रवायती दुल्हन के अंदाज में देखने के बजाय उसका धुला हुआ शफाफ चेहरा, सफ़ेद सूट में मलबूस वो नई नवेली दुल्हन की बजाय ऐसे लग रही थी जैसे अभी बेवा होकर बैठी हो। उसके कुछ बोलने से कबल ही वो शुरू हो गई थी। यावर से पहली मोहब्बत, शादी से इनकार, फिर भाई की धमकी और अम्मा की इज्जत बचाने के लिए इल्तिजाएं, वास्ते, एक एक हर्फ राहील के गोशे गुजार उसने नहायत ढिटाई और बेखौफी से कर दिया था। राहील पढ़ा लिखा था, शरीफ और हसास आदमी था। बहुत ज़ब्त से उसने बर्दाश्त किया था। उसकी तमाम मुसर्रतें, आरज़ुएं उसी वक्त जलकर खाक हो गई थीं। बहुत तहम्मुल और बुर्दबारी से अंदर के रवायती गैरतमंद मर्द को रोका था। उसकी आला तरीन बेहतरीन तरबियत ने उसे उसका खून करने से बमुश्किल रोका था। दोनों के दरमियान फासले सदियों की मुसाफतों के हायल हो गए थे। उसने अपनी अना को ज़ेर करके नौरीन की तरफ बढ़ना चाहा, मगर उसने अपनी तरफ आने वाले हर रास्ते को बंद कर दिया था। वो ज़्यादातर मेके में ही रहती थी। राहिल ने घर में किसी पर भी जाहिर नहीं किए थे अपने मामलात, अलबत्ता अफशीन जो उसकी बड़ी भाभी थी अब सब देख रही थी। नौरीन बुरी तरह उसे झटक दिया करती थी। अम्मा ने उसके चलन को ऐसे सीने का घाव बना लिया था कि वो उनकी शादी के एक माह बाद दुनिया छोड़ चुकी थी।
तुम मुझे जितना चाहो परेशान करो, मगर मुझसे छुटकारा सिर्फ मेरे मरने के बाद ही मिल सकता है। जीते जी मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ सकता। राहील जिद्दी और हर धर्म अंदाज में कहने लगा, कैसे मर्द हो तुम? मर्द तो अपनी बीवी की जबान से किसी गैर मर्द का नाम नहीं सुन सकते, और तुम सब जानते पूछते भी मुझे तलाक देने पर राजी नहीं हो। कैसे मर्द हो? वो तंजिया लहजे में बोली, ये मेरी मर्दानगी ही तो है जो तुम जैसी औरत को इज्जत से रखा हुआ है। तलाक औरत के लिए शर्मनाक होती है तो मर्द की गैरत पर भी ताजियाना होती है। अफसोस, तुम्हारे बदले की हया भी मुझे ही करनी पड़ रही है। आइंदा बकवास मत करना, बल्कि कल शाम की फ्लाइट से तुम मेरे साथ लंदन जा रही हो। क्या मतलब? मुझसे पूछा भी नहीं आपने। वो बौखला उठी। यावर से जुदाई सुहानी रुख थी। अफशीन भाभी ने कहा था तुम्हें टाइम पर बताऊं। वो सादा फितरत के बाइस साफ गोई से बोला। शाम में सब घर वाले शादी में गए थे। वो सर दर्द का बहाना करके रुक गई थी। राहिल जाने के इंतजामात में दोपहर से गायब था। घर में उसके अलावा और कोई ना था। मुलाजमाओं को वो छुट्टी दे चुकी थी। उसके जहन में शैतानी मंसूबा उसी वक्त पैदा हो गया था। राहील ने कल रात की फ्लाइट से लंदन जाने की इतला दी थी। उसने तमाम जेवरात और नकदी सफरी बैग में रखा, चंद जोड़े सूट के रखे और तेजी से कमरे से निकल आई। यावर को वो प्रोग्राम पहले ही बता चुकी थी। चौकीदार उसे आता देखकर मुअद्दब खड़ा हो गया था। उसकी तुंद मजाजी चिड़चिड़ेपन के बाइस तमाम मुलाजिम दूर दूर भागते थे। अब भी चौकीदार ने उसके कहने पर गेट खोल दिया था। बहुत फुर्ती से वो आगे बढ़ गई थी। दो टैक्सी और एक रिक्शा बदल कर वो उस सेंटर पर पहुंची थी। यावर पहले ही स्टॉप पर उसे बेकरारी से टहलता हुआ मिल गया था। टैक्सी से उतरकर वो उस तक पहुंच गई। यावर ने उचटती सी निगाह बुरके में मलबूस औरत पर डाली थी जो उसके करीब आ रही थी। यावर चलो। नौरीन ने लम्हे भर के लिए दोनों निकाब चेहरे से हटाए थे। इस वक्त वो अज़हद परेशान और बदहवास थी। वो हमेशा के लिए उस घर से निकल आई थी। यावर ने उसकी दानिशमंदी को सराहा था कि वो बुरका ओढ़ कर अपने चेहरे को छुपा कर आई थी। कच्ची बस्ती में मुकीम एक दोस्त के घर यावर उसे लेकर आ गया था। उसका ख्याल था नूरीन के फरार की खबर उसके शौहर और घर वालों को हो चुकी होगी। वो लोग उसे ढूंढेंगे। उनका ख्याल उस बस्ती की तरफ नहीं जा सकता। वो यही सोचेंगे कि वो शहर छोड़ चुकी होगी। यावर का दोस्त दो कमरों और छोटे से सहन का क्वार्टर उन्हें किराए पर देकर चला गया। यावर के साथ रहते हुए उसे पंद्रह दिन हो चुके थे। उसे जरा भी नदामत और खौफ नहीं था। वो जो रकम लाई थी वो ना ना करते भी यावर ने ले ली थी और शाहाना अंदाज में खर्च कर रहा था। नौरीन अपनी मोहब्बत पाके मगन थी। उसे लग रहा था वो जन्नत में पहुंच गई है। यावर की प्यार भरी बातें, टूट कर चाहने के अंदाज, उसकी निगाहों की वारफंगियां, मोहब्बत की जुनून खेजियां, गुनाह के हर एहसास को जहन से मिटा चुकी थी। ज़मीर पहले ही उसका मुर्दा हो गया था।
एक दिन यावर ने इत्तला दी कि राहील ने खुदकुशी कर ली है। वो उससे नाम निहाद बंधन को तोड़ने का मुतालबा करती रही थी। उसने कौल के मुताबिक अपना कहा सच कर दिया था। वो मज़हब की रूह से उसके निकाह से खारिज हो गई थी। उसके मरने के बाद वो आज़ाद थी। यावर ने और उसने मिलकर राहिल की खुदकुशी का जश्न मनाया था। उसने बेहिस, संगदिल, जालिम, बेहया, सफ़ाक अजरात तरीन औरत होने का सबूत दिया था। दोनों ने खामोशी से निकाह कर लिया। वो यावर के संग गोया उफ़क की बुलंदियों पर महव परवाज़ थी और उसकी शादमानी मोहब्बत की उम्र उस परवाने की तरह मुख्तसर निकली जो रात भर शमा के गिर्द निसार होते हैं। सुबह सादिक का पहला उजाला या तो उसकी मौत का फरिश्ता बनकर वारिद होता है या उसके पर तोड़कर माजूर करके फेंक देता है। पहले पैसे ख़त्म हुए, फिर एक एक करके जेवरात फ़रोख्त होने लगे। तीन माह बाद यावर अपने असल रूप में आ चुका था। अम्मा के एतराज़, भाई की शहादतें, अफशीन की बातें अब समझ में आने लगी थीं, जब पानी सर से गुजर चुका था। वो पूरी तरह डूब चुकी थी। यावर काहिल और हठ हराम ही नहीं, परले दर्जे का अय्याश नशेबाज था। उसके बड़े भाई ने उसकी उन्हीं बुरी आदतों से आजिज़ और बदजन होकर उसे घर से निकाल दिया था। जेवरात भी तमाम ख़त्म हो गए तो वो उससे रकम का मुतालबा करने लगा। वो खुद बिल्कुल तही दस्त हो गई थी। जेवर नाम की एक कील तक उसकी नाक में ना थी। सुहाग की निशानी के तौर पर हाथ में कांच की चूड़ियों से भी वो महरूम थी। एक रुपया तक उसके पास नहीं बचा था। अब ज़िंदगी का भयानक तरीन रूप उसके सामने आया था। यावर बात पे बात उसे रुई की तरह धनक कर रख देता था। हर वक्त झगड़ा करना उसका मशकला बन गया। उसकी आंखों के आगे पड़े पर्दे अब सिरकने शुरू हुए थे। अम्मा की इल्तिजाएं समझाना उसे अब समझ आ रहा था। अपनी बेहिसी हर धर्मी पर अब वो खून के आंसू रोती थी। अम्मा ने इतना कुछ होने के बाद भी उसे बद्दुआ नहीं दी थी, मगर माँ के दिल दुखे की आहें बद्दुआओं से ज़्यादा बाअसर होती हैं। राहील जैसे शरीफ और एहसान पसंद शख्स को उसकी बेगैरती और बेगानगी ने हराम मौत मरने पर मजबूर किया था। यावर जब उसे बेतहाशा मार रहा होता तो उसे शिद्दत से राहील की याद आती। उसने उसकी तमाम बेरुखी लाताल्लुकी के बावजूद कभी उसे उंगली तक ना लगाई थी। उसकी नापसंदीदगी के बावजूद कितना एहतराम और इज्जत दी थी। वो नाशुक्री थी। माँ, बहन, भाइयों की मोहब्बत, शौहर के एतमाद और भरोसे से खुद को कदमों तले रौंद कर शराब के पीछे वो निकली थी। उसने हीरा छोड़कर पत्थर का इंतखाब किया था। अब सारी ज़िंदगी उससे सर टकर टकर कर जान देनी होगी। यावर के लबों से झड़ने वाले फूल अंगारे बनकर निकलने लगे थे। आंखों में मोहब्बत वारफंगियों की जगह शोलों ने ले ली थी। सारी दुनिया की अदालत से बड़ी अदालत ज़मीर की अदालत होती है। ज़मीर की आवाज़ पर उसने कभी तवज्जो नहीं दी थी। अब जबकि वो तन्हा और तही दस्त हो गई थी, नादानियों और बेवकूफ़ियों के एहसास के सहरा में भटक रही थी। ज़मीर की हक और सदाकत की अदालत से जो सज़ा उसे मिली है वो उसने बखुशी कबूल की। महबूब और शौहर का फ़र्क उसे महसूस हो चुका था। यावर की सारी मोहब्बत और इश्क उड़न छू हो गया था। उसने एक फैक्ट्री में उसके लिए जॉब तलाश की। वो खामोशी से फैक्ट्री में काम करके अपना और उसका पेट भरने लगी। उसके लबों पर खामोशी के कुफल लग गए थे। यावर सारा सारा दिन घर में सोकर गुजारता। उसके घर में कदम रखते ही उसकी फजूल बकवास शुरू हो जाती। फैक्ट्री से आते वक्त अक्सर बस देर से मिलने के बाइस देर हो जाती थी। वो बेधड़क उस पर बद चलनी आवारगी के इल्ज़ामात लगाता कि किससे मिलकर आ रही हैं जो देर हो जाती है। शुरू शुरू में उसने ऐतराज़ किया तो हस्ब आदत वह हाथ छोड़ बैठता और कहता, तुझ जैसी औरत पर भरोसा नहीं है मुझे, जो अपने शौहर को छोड़कर गैर मर्द के साथ भाग सकती है तो मुझे भी छोड़कर किसी दूसरे मर्द के साथ भाग जाएगी। ये वो मर्द कह रहा था जिसकी खातिर उसने अपनी दुनिया और आकबत खराब कर डाली थी, जिसकी खातिर फरिश्ता सिर्फ माँ को ऐसी कारी ज़र्ब लगाई कि वो बहुत कम अरसे में दुनिया से चली गई थी। ये वो मोहब्बत थी जिसका फ़रोग आजकल गलियों और मोहल्लों में अरूज पा रहा है। अब ना मालूम उसके जिम्मेदार कौन है। डिश पर नजर आते वो रंगीन और शर्मनाक मनाजिर जो नौजवानों के कच्चे जहनों के लिए सरसब्ज बाग होते हैं, या माओ की संगीन बेखबरी या एतमाद जो वो बेटियों पर करके उनसे बिल्कुल ही गाफिल और बेपरवाह हो जाती हैं, ये जानते हुए भी कि जवान खून में शैतान पूरी तरह हावी रहता है, लम्हे की गफलत में अपना वार कर बैठता है। लड़कियों की असमत तो वो बेबहा अनमोल शीशा है जिस पर गलती से भी ठेस लग जाए तो बाल पड़ जाता है। नो उम्री की मोहब्बत उस तूफान की मानंद है जिसका काम सिर्फ तबाहियां और बर्बादियां फैलाना है। यावर के इस इल्ज़ाम और अदम एतमाद ने उस नौरीन को ज़बाह कर डाला था जो उसकी मोहब्बत में बागी और बेहया हो गई थी।
फिर उसने उस मालिक से लौ लगा ली जिससे गाफिल होने पर वो गुमराही में पड़ गई थी। यावर की मार, झगड़े, इल्ज़ामात, गालियाँ बहुत इत्मीनान से सह जाती। उसने कभी उसकी ज़बान और हाथ रोकने की कोशिश नहीं की। खामोशी से मार खाती रहती, शिकवा किससे करती? यह अजाब तो उसने खुद मुंतखब किया था। शौहर की कदर ना की थी, माँ का दिल दुखाया था, जिसका मदावा जान देकर भी ना कर पाती। ये मार और मुशक्क़त तो कुछ भी ना थी उसके गुनाहों के आगे। कुछ माह बाद डॉक्टर ने उसे खुशखबरी सुनाई थी कि वो जल्द माँ बनने वाली है। उसकी उजाड़ वीरान ज़िंदगी में मुसर्रत की नन्ही सी किरण जगमगाई थी, जो यावर ने बहुत सफाकी से उसकी मुसर्रत पामाल कर डाली, ये कहकर कि वो उसके होने वाले बच्चे का बाप नहीं है। ये आखिरी कील थी जो उसके मोहब्बत की ताबूत में गाड़ी गई थी। उसे मार पीट कर वो शाम को घर से निकला था। वो आज तबीयत खराब होने के बाइस फैक्ट्री नहीं गई थी। उसे गए अभी एक घंटा ही हुआ था कि उसके दोस्त ने आकर इत्तला दी कि जुआ खाने में किसी जवारी से यावर का फड्डा हो गया और उसने तैश में आकर उस आदमी का कत्ल कर डाला था और पुलिस उसे पकड़ कर ले गई थी और वो साकित सी बैठी रह गई। घर जाने के लिए बेकरार हैं आप? अब इतनी गुमसुम क्यों हैं? वो ड्राइविंग सीट पर बैठकर कार स्टार्ट करता हुआ तंसिया लहजे में बराबर वाली सीट पर बैठी कंदील से मुखातिब हुआ। आपका क्या ख्याल है, मुझे खुशी से कहकहे लगाने चाहिए? वो जहर खुद लहजे में गोया हुई। I don't know, this is your personal affair, उसने बेनियाजी और लाताल्लुकी से शाने उचकाते हुए कहा। कार दरमियानी रफ्तार से पतली सी सड़क पर दौड़ रही थी। दाएं तरफ रेत थी, उससे आगे समुंदर की लहरें किसी नौखेज दोशीज़ा की तरह इठलाती, उछलती, कूदती नजर आ रही थीं। बाएं जानिब रेत का ऊंचा नीचा मैदान था जिसमें जा बजा भूरे पत्तों से लदी झाड़ियां नजर आ रही थीं। सूरज को घटाओं ने अपने सियाह गेसुओं की लपेट में ले रखा था, इसीलिए मौसम खासा ठंडा अबर आलूद था। आज नाश्ते के बाद उसने ड्रामाई अंदाज में कहा था कि वो उसे घर छोड़ने जा रहा है। उसे यकीन न आया कि वो सच कह रहा है या उसे बहला रहा है। वो फौरन ही पोर्च में खड़ी कार की तरफ बढ़ गया तो उसे यकीन करना पड़ा। माँ से मिलने की खुशी उसके अंदर बर्क की तरह दौड़ रही थी। फिर बहुत सारे चेहरे उसकी निगाहों में घूमे थे। परसों शाम का एक एक मंजर उसकी निगाहों में रक्सा हो गया। वहां जाकर जिस अंदाज में उसका इस्तकबाल होना था, उससे उसके असाब टूटने फूटने लगे थे। आज एक मुद्दत बाद मैं पुरसकून नींद सोऊंगा। उसकी आवाज़ मुसर्रतों से लबरेज थी। वजीह और पुरकशिश चेहरे पर जीत, फतह कामरानी का आबशार सा बह रहा था। वो खौल कर रह गई। अब तो बता दें किसका इंतकाम लिया है आपने मुझसे, क्या मकसद था आपका? मैंने पहले भी आपसे कहा था, इस सवाल का जवाब मुझसे ना पूछें आप।
मेरी ज़िंदगी बर्बाद करके क्या मिला आपको? किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा आपने मुझे। आप गलत बयानी से काम ले रही हैं, जिस तरह आप आई थी ऐसे ही वापस जा रही हैं। मैं धोखाबाज लोगों को पसंद नहीं करता और ना ही अमानत में खयानत पसंद है मुझे। उसने मोड़ काटते हुए आहिस्तगी से जवाब दिया। कार अब छोटा सा पुल अबूर कर रही थी जिसके नीचे पानी बह रहा था। नहीं समझ सकते आप कि कोई लड़की होना बाज़ घरानों में कितना अजीम गुनाह होता है। मेरी नेक नामी, पाकीज़गी, इज्जत नफ्स सबका कत्ल कर डाला है आपने। औरत कभी मजबूरन रात को घर में घुसे तो नाकाबिले कबूल होती है, और मैं जो दो रात घर से बाहर गुजार कर जा रही हूँ, और वो भी ऐसे कठिन हालात में जब मेरी बारात आकर लौट गई होगी, मेरी अचानक गुमशुदगी को किस घिनौने फेल से मिसल दी गई होगी, इसका एहसास शायद आपको नहीं होगा। वो बराए हुए लहजे में बोली, हमें तो बहुत पहले से एहसास है इस अजियत का कि कितनी तकलीफ वो अजियत होती है। दिल जलाने वाले लहजे में कहा गया, मिस्टर तुम जो कोई भी हो मुझे सूली पर चढ़ाकर समझते हो सुकून से रहोगे, पुरसकून नींद सोओगे? नहीं, हरगिज़ नहीं। मेरी बद्दुआ है तुम्हें कभी सुकून नसीब ना हो। तुम नींद को तरसो, सुकून को तरसो। जिस तरह मुझे बर्बाद किया है तुमने, इसी तरह तुम भी बर्बाद हो। उसके सफ़ेद रुखसारों पर आंसू तेजी से बह रहे थे। सिसकियों के दौरान उसने उसे बद्दुआएं दी थी। उसने रोती सिसकती कंदील की तरफ कोई तवज्जो ना दी थी। बहुत फ्रेश मूड के साथ ड्राइविंग करता रहा। ढाई घंटे की फास्ट ड्राइविंग के बाद वो कार मतलूबा रिहाइश गाह के आगे रोक चुका था। काश मैं इस वक्त आपके माँ बाप के तासुरात अपनी आंखों से देख सकता, मगर ओके बाय बाय। उसने उसके जर्द पड़ते चेहरे को बगौर देखते हुए इस्तेहज़ाइया अंदाज में कहा और उसके उतरते ही कार तेजी से आगे भगा ले गया। खैरियत तो है बेटी, क्यों परेशान घूम रही हो? खाला जान ऐनक दुरुस्त करती हुई उनके करीब इस्तफसार करने लगी। खाला जान, Maaz परसों कहकर गए थे शिकार पर जा रहे हैं, दो दिन बाद यानी आज शाम को वापस आ जाएंगे, मगर अब तो रात हो रही है और उनका अभी तक वापसी का पता नहीं है। एल लो भी, तुम भी हद करती हो, रास्तों में देर सवेर हो जाती है और फिर Maaz तो अपना बहुत जिम्मेदार और संजीदा बच्चा है। हाँ, अगर उसकी जगह उमैर होता तो फिक्र और परेशानी की बात थी कि वो तो है ही हद दर्जे लाउबाली, गैर जिम्मेदार और मनचला। आता होगा Maaz बेटा इंशाअल्लाह, उन्होंने इत्मीनान से तसल्ली दी। नानी जान, आपने मेरा नाम लिया और मैं हाजिर हुआ। उमैर शरारत से मुस्कुराता हुआ अंदर दाखिल हुआ। ये तो वही मिसल हुई कि शैतान का नाम लिया और वह हाजिर हुआ। सोच लीजिए, बहरहाल आप मेरे बुजुर्गों में शुमार होती हैं, वो शोखी से झुक कर बोला। यानी मुझे शैतान की नानी बना रहा है। लाहौल वला कुव्वता, लड़के माफ कर मुझे।
उमैर, Maaz अभी तक शिकार से वापस नहीं आए हैं। उन्होंने शिकायती निगाहों से देखते हुए पूछा। Maaz भाई कुछ देर कबल आ चुके हैं, आप जब नानी जान के साथ पड़ोस में गई हुई थी। मैं पहले ही कहती थी Maaz बहुत जिम्मेदार और सुलझा हुआ बच्चा है, उसकी तरफ से फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। चलो जल्दी से खाना लगवाओ, बच्चा थका हुआ आया होगा, खाना खाकर आराम करेगा। वो Maaz की पुरखलूस और संजीदा तबीयत से बहुत खुश थी। उमैर अपनी बेचैन शौक तबीयत से उन्हें अक्सर आजिज़ कर दिया करता था। खाने की टेबल पर उन तीनों के बाद वो आया था। सलाम करता हुआ कुर्सी खींच कर बैठ गया। ग्रे शलवार सूट में वो फ्रेश सा खासा खुश नजर आ रहा था। ये सर पर चोट कैसे लग गई? सलाम का जवाब देकर वो फिक्रमंदी से उसके सर पर आने वाली ड्रेसिंग देखकर परेशानी से गोया हुई। नानी ने भी अपनी ऐनक दुरुस्त की थी। ओह, कोई खास नहीं, मामूली सी चोट लग गई थी, अब तो काफी बेहतर है, जल्द जख्म भर जाएगा। वो उनसे निगाहें चुराता हुआ फ्राइड चिकन की डिश अपनी जानिब रखता हुआ गोया हुआ। अरे कहीं इंसानों के शिकार पर तो नहीं निकल गए थे? भाईजान, ये जख्म किसी शेर टाइप की खूंखार दोशीज़ा ने तो नहीं लगा दिया? उमैर पुलाव प्लेट में डालता हुआ शरारत से चहका। स्टूपिड बॉय। वो खासा जुज़बुज़ हुआ। बाज़ औकात मजाक के पराए में कही गई बात कितनी सादिक होती है। तुम भी हद करते हो, कभी इंसानों का शिकार भी किया जाता है? नानी उमैर से मुखातिब हुई। हाँ हाँ हाँ, आप इतनी बड़ी हो गई हैं नानी जान, आपको मालूम ही नहीं है कि इंसानों का शिकार भी होता है। ये आए दिन जो आप अखबारात में पढ़ती हैं, कभी हंगामों में लोग हलाक होते हैं तो कभी अचानक होने वाली फायरिंग की जद में लोग हलाक कर दिए जाते हैं, कभी लोग किडनैप कर लिए जाते हैं, तो ये क्या होता है? इंसान ही तो इंसान का शिकार करता है। आजकल तो लोगों ने जंगलों को छोड़कर शहरों का रुख कर लिया है। खामोशी से खाना खाओ, कभी तो आराम भी दे दिया करो अपनी जबान को। Maaz को गिरा गुजर रही थी उसकी गुफ्तगू। भाई के तीखे तेवरों से वो खौफ ज़दा रहता था, सो खामोशी से खाने में मगन हो गया। आपने शाम को कहा था वापस आने को और रात कर दी। जानते भी हैं चंद लम्हे की ताखीर मुझे असद परेशान और मुतफक्किर कर देती है। उन्होंने प्यार भरी खुफकी से लाइक फाइक बेटे को देखा। सॉरी मामा, मैं आ तो शाम को ही गया था, कुछ वक्त कब्रिस्तान में लग गया था चचा जान की कब्र पर। मर्दों को कब्रिस्तान जाते रहना चाहिए, मगर बेटा हर काम एक हद एतदाल में बेहतर रहता है। जो काम हद से गुजर जाए वो इंतहा पसंदी और जुनून कहलाता है। ये दोनों जज्बे ही खतरनाक हैं। आपका पाबंदी से सुबह शाम राहिल की कब्र पर घंटे गुजारना मुझे वहशत में मुब्तला करता है। प्लीज़ बेटा, आप सिर्फ जुमेरात को जाया करो और फातिहा वगैरह पढ़कर आ जाया करो।
पता नहीं क्यों मेरा दिल हौलता रहता है। मामा के लहजे में एक इज़्तिराब और वहशत थी। बेटे की इस बरसों पुरानी आदत से वो किसी नागहानी खतरे की आहटें सुनती थी। ओके मामा, अब ऐसा ही करूँगा क्योंकि चचा जान की बरसों की बेकरार रूह को करार आ चुका होगा। उनको कब्र में पहुँचाने वाले अब खुद अपनी मौत की दुआएं मांग रहे होंगे। क्या मतलब, मैं समझी नहीं। बेटे के चेहरे पर उभरते तासुरात कुछ ऐसे ही खौफनाक थे कि उनके अलावा नानी जान और उमैर के चेहरे पर भी तजस्सुस आमेज़ दहशत छा गई थी। फिर वो एक एक लफ्ज़ उन्हें बताता गया। ड्राइंग रूम में यकलख्त सन्नाटा छा गया था। महज उसकी गंभीर आवाज़ गूंज रही थी। दादी जान ने अहद लिया था मुझसे कि राहील चचा की जवान मौत का बदला मैं ज़रूर लूँगा। जिस अजियत से उनकी जान निकली होगी वो तकलीफ़ मैं आज तक महसूस करता हूँ। शरीफ पुरवकार चचा लोगों की बातें बर्दाश्त न कर सके, दोस्तों के ताने उनकी शराफत बर्दाश्त न कर सकी। हालांकि उन्हें उस औरत को शूट करना चाहिए था जो अपनी हरजाई तबीयत और बेहयाई के बाइस उन्हें छोड़कर फरार हो गई थी। मगर चचा की मोहब्बत देखिए, उसका पता उन्हें मालूम हो चुका था, मगर उन्होंने उसे कुछ न कहा। खुद मौत को गले लगा बैठे। मैंने दादी जान से अहद किया था कि ऐसी जिल्लत और रुसवाई से उस औरत और मर्द को ज़रूर रोशनास कराऊंगा। अपने उस अहद को मुस्तहकिम करने के लिए मैं रोज़ाना सुबह शाम चचा की कब्र पर जाता था ताकि गुजरते वक्त के साथ मेरा अहद धुंध की लपेट में ना आ जाए। भाई, आपने लड़की अगवा की? उमैर की आंखें हलकों से बाहर थीं, पूरा मुंह खुल गया था। लड़कियों की परछाइयों से भी गुरेजा भाई की बात हैरानी तर हैरानी में मुब्तला उसे कर गई। ये क्या किया आपने? मैंने आप दोनों की तरबियत ऐसी नहीं की थी। मैंने अपने बच्चों को रोशन चिराग बनाया था, पर आप तो एक घर चलाकर आ गए। एक औरत के लिए की सज़ा दूसरी बेगुनाह बेखता लड़की को देना कहाँ का कानून है Maaz? मुझे यकीन नहीं आ रहा। आप ऐसी घटिया और नीच हरकत कर गुजरे हैं। एक लड़की की तबाही और रुसवाई पूरे खानदान को लपेट में ले लेती है। आप क्यों इतना इखलाक से गिर गए? मामा मुतहविश निगाहों से हक्का बक्का बैठे Maaz को देख रही थी। आपको उस लड़की से हमदर्दी हो रही है? उस खानदान की रुसवाई का दुख है आपको, जिनकी वजह से अब भी ससुराल में इज्जत और मुकाम ना पा सकी। आप भी जिंदगी का तवील हिस्सा आपने उनके नाकर्दा गुनाहों की सज़ा काटी है। पापा ने कभी आपको वो मुकाम नहीं दिया जो आप जैसी खिदमत गुजार, बावफा, भरपूर सब्र इस्तिकामत रखने वाली बीवी को मिलना चाहिए।
पापा आखिरी दम तक आपसे बदगुमान नामेहरबान थे। यही जज्बात वो दिल में लिए दुनिया से चले गए। आपने अपनी बहन की ज्यादतियों की सजा सूद समेत काटी है। अब भी आप उनका दर्द महसूस कर रही हैं। खामोश हो जाओ Maaz, खामोश हो जाओ। जिस आग में मैं जलती रही हूँ, किसी मासूम को जलाना नहीं चाहती। वो तेजी से उठकर वहां से चली गई। Maaz की कुशादा पेशानी पर तरद्दुद की शिकनें सिमट आईं। अरे इस बदजात को घर में घुसने किसने दिया? तेरी हिम्मत कैसे हुई इस घर की दहलीज पर अपने नापाक कदम रखने की? हमारी इज्जत नीलाम करके भाग गई थी अपने आशिक के साथ, अब क्यों चली आई है अपना मनहूस और बेहया वजूद लेकर? निकल यहाँ से। चच्ची ने उसे लॉन में आते देखकर वावेला शुरू कर दिया था। धम धम करके उसके करीब आई, चीखते चिल्लाते हुए साथ ही उसे दोनों हाथों से पीटना शुरू कर दिया। चची जान, मेरी बात तो सुने। चची जान, मेरी बात। उनके चलते हाथ चलती ज़बान ने उसे बोलने का मौका न दिया। शम्मो ने खुद तुझे अपनी आंखों से उस लड़के के साथ कार में जाते देखा था। उसने आकर इत्तला दी। उसी वक्त सब डंडे लेकर निकल गए, मगर कहीं ना नजर आई वो कार। शम्मो ने झूठ बोला है आपसे चची, उसने मुझसे भी उसे बदनाम कर रही है। मैं तो पहले ही कहती थी, बेटी भी माँ की तरह कोई ना कोई गुल खिलाएगी। दो रातें घर से बाहर गुजार कर आई है, फिर भी कैसी मासूम और मस्कीन बन रही है। निकल जाए इस घर से, आइंदा कभी भूल कर भी कदम रखने की जरूरत नहीं करना। उनके थप्पड़ उसका मुंह लाल कर गए थे। उसके रेशमी बाल उन्होंने बुरी तरह नोचे खसोटे थे। फिर बाकायदा धक्के देकर उसे घर से निकाला था। उसकी मिन्नतें, आहें, इल्तिजाएं सब बेअसर थीं। चची जान, खुदा के लिए मुझे अम्मी के पास जाने दें। वो गेट पकड़कर सिसकियों के दौरान बोली थी। वो मनहूस यहाँ नहीं है, खैराती अस्पताल में पड़ी है, मौत की घड़ियां गिन रही है। वो उसे घर से बाहर निकाल कर जा चुकी थी। चौकीदार ने उनके हुक्म पर अंदर से गेट बंद कर लिया था। माँ के मुतल्लिक सुनकर वो अपनी तकलीफ चची के हाथों उठाती जिल्लत और अहानत सब भूल गई थी। रहमत बाबा जो सब देख और सुन रहे थे, उन्होंने अपने क्वार्टर में ले जाकर उसे तसल्ली दी, पानी पिलाया और शम्मू के मुतल्लिक बताया कि वो दूसरे दिन ही मुलाजमत छोड़ गई है। उसके हाथ कहीं से लंबी रकम लग गई थी। वो कह रही थी गांव जाकर अपना घर खरीदेगी और मियाँ को परचून की दुकान खुलवाएगी। बाबा की बात ने साबित कर दिया था, उसकी बेगुनाही का पक्का सबूत फरार हो चुका था। वो उस शख्स को बद्दुआएं देने लगी जिसने नामालूम कब शम्मो को खरीद लिया था। रहमत बाबा के साथ वो अस्पताल आ गई। जनाना वॉच में बेतरतीब चरपाइयों के दरमियान एक चरपाई पर मैले बिस्तर पर इंतहाई गंदे हुलिये में बेखबर और मदहोश पड़ी माँ को देखकर उसके सब्र और ज़ब्त की लगामें छूट गईं।
वो उन पर झुककर शिद्दतों से रो दी। इर्द गिर्द चारपाइयों पर मौजूद बीमार ख़वातीन और उनके साथ मौजूद औरतें उसकी तरफ मुतवज्जा हो गईं। उसका शिद्दतों से रोना, मुलगजे पीले कपड़े, हाथों और पाँव में मेहंदी के नक्शो निगार, पेशानी पर बंधी पट्टी ख़वातीन की मखसूस तजस्सुस और बेचैनी को हवा दे रहे थे। उसका हुलिया एक पुरअसरार सी कहानी सुना रहा था। खामोश हो जाओ बेटी, तुम कौन हो इनकी? ये तो कल सुबह से यहाँ इस तरह पड़ी हैं, कोई ना उनके साथ आया था और ना मिलने, हम तो लावारिस समझ रहे थे। एक दरमियानी उम्र की औरत उसके सर पर हाथ रखते हुए शफ़क़त से गोया हुई और अपने पास लकड़ी के बेंच पर उसे बिठाया। मेरी अम्मी हैं ये, ये लावारिस नहीं है। लावारिस का लफ्ज़ उसके दिल को चीर गया था। माफ़ करना बेटी, इतनी नाजुक हालत में कोई अपना इस तरह किसी को नहीं छोड़ता, इसलिए ख्याल आ गया। तुम कल से कहाँ थी? वो औरत उसका बगौर जायजा लेती हुई सरसरी लहजे में बोली। बाकी औरतों की आंखें और कान उस सिमत लग गए थे। उसे औरतों की इस सिमत से सख्त चिढ़ थी जो खामखा दूसरों के मामलों में दिलचस्पी रखती हैं, ताकि एक सुनकर आगे दस लगाएं। उसके समझ में ना आया कि क्या बहाना करे। सच बोलकर तमाशा नहीं बनना चाहती थी। उसी दम डॉक्टर मुआयने के लिए अंदर आ गए तो वो सब मुंतशिर हो गई। उसने गहरा सांस लिया और दिल में तहैया कर लिया कि वो उन लोगों से कोई वास्ता नहीं रखेगी। मामा, कल से आपने खुद को कमरे में कैद कर लिया है और कुछ खा पी भी नहीं रही हैं। इस तरह आपका शुगर लेवल डाउन हो जाएगा, जिससे किडनी पेन होने लगेगा। मुतफक्किर और परेशान Maaz अंदर आकर उनसे मुखातिब हुआ। हो जाने दो, बल्कि दुआ मांगो मुझे मौत आ जाए। वो रूहान सी आवाज में गोया हुई। मामा प्लीज, क्या कह रही हैं आप? वो तड़प कर उनकी तरफ बढ़ा। मत हाथ लगाओ मुझे Maaz, मुझे तुम्हें देखकर तकलीफ हो रही है। ससुराल वालों ने, रिश्तेदारों ने और शौहर ने जितने चरके मेरे दिल पर लगाए थे, जितनी अजियत और तकलीफ मैंने साल हा साल बर्दाश्त की थी, उन सब से बढ़कर तकलीफ तुमने मुझे दी है Maaz। मेरे शरीफ और बाकिरदार बेटे का ये कौन सा रूप है जिसने एक लड़की को पामाल कर डाला, उसे जीने का हक छीन लिया है। मैंने तुम्हें मुहाफिज बनाया था, तुम लुटेरे बन गए। मामा प्लीज, आप मेरे किरदार पर शक करके मेरी बेइज्जती कर रही हैं। इंतकाम में भी मैं इंसानियत और अखलाकियात की हदें अबूर नहीं करता। माँ के एहतराम में लहजा धीमा था, मगर चेहरा दमक उठा था। मैं माँ हूँ, यकीन कर लूंगी, मगर उस बच्ची का यकीन कौन करेगा? वो बिफर उठी। कोई करे या ना करे, ये आपका दर्द असर नहीं है मामा। क्यों आपने सवार कर लिया है उसे खुद पर? इसलिए कि एक औरत का दुख दूसरी औरत ही समझ सकती है। फिर क्या चाहती हैं आप?
क्योंकि मैं सब दुख बर्दाश्त कर सकता हूँ, मगर आपकी मामूली सी तकलीफ भी मुझे बड़ी तकलीफ में मुब्तला कर देती है। सारी रात मैं बेचैन रहा हूँ, हालांकि मैं सोच रहा था बरसों बाद अपना मिशन मुकम्मल करके मुझे सुकून की नींद आएगी, मगर अगर मेरा ख्याल है वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो और मुझे जिंदा देखना चाहते हो तो मुझे उस मजलूम लड़की के घर ले चलो। उन्होंने गोया धमाका किया था। मामा मामा, आप समझ रही हैं कि आप क्या कह रही हैं? उसका दिमाग खौल कर रह गया। अफसोस, इतने बड़े सदमे के बावजूद मेरा दिमाग अभी दुरुस्त काम कर रहा है। उनके लहजे में सर्द मोहरी थी। प्लीज मामा, मेरा मतलब ये नहीं था। आप आप गौर तो कीजिए किसके घर जाने का कह रही हैं। महज उस काबिल अफसोस लड़की के घर जिसकी पाकीज़गी और बेगुनाही इज्जत व वकार से रहने का हक मेरे बेटे के बुज़दिलाना इंतकाम ने छीन लिया है। दूसरा कोई रिश्ता मुझे याद नहीं है अब। आप वहां नहीं जा सकती मामा, वो दुश्मनों का घर है, मेरी गैरत गवारा नहीं करती। एक बेकसूर, कमजोर, बेबस लड़की को अगवा करते वक्त तुम्हारी गैरत कहाँ जा सोई थी? मामा, फॉर गॉड सेक, आप मुझे शर्मिंदा ना करें। तुम मेरी परवाह मत करो, मैं मरूं या जीऊं तुम्हारी बला से। वो जिद्दी और अटल अंदाज में बोली, यह आपका आखिरी फैसला है। उसके मद्दे मुकाबिल माँ थी, बमुश्किल वो खुद को कंट्रोल कर रहा था। फैसला एक बार ही करने की तरबियत मैंने ही तुम्हें दी है, वो कतीयत से कहने लगी। ओके, कीजिए अपने फैसले पर अमल दरामद, मैं साथ नहीं जाऊंगा। वो तूफान की तरह कमरे से निकला था और फिर राह में आने वाली हर शय किरचियों की सूरत बिखरती चली गई। उसकी ज़िंदगी में जो स्याह आंधी आई थी, उसने उसके बख्त के अलावा ज़ीस्त को भी स्याह करके तन्हाइयों के मुहीब जंगलों में भटकने के लिए छोड़ दिया था। वो अभी अपनी बर्बादी के दुख से भी ना समझौता कर पाई थी कि माँ भी तीन दिन जिंदगी और मौत की कश्मकश में उससे कुछ कहे बिना, उसे देखे बिना जिंदगी से हार कर मौत को गले लगा गई और वो बुत बनी उनके बेजान सर्द वजूद को देखती रही। उसने उन्हें कभी मुस्कुराते नहीं देखा था। संजीदगी, खामोशी, ठहरे पानी जैसा सकूत, वीरानों में पाए जाने वाला जामिद सन्नाटा उनकी ज़ात का हिस्सा था। आंखों में उनकी उसने हमेशा नमी देखी थी जो किसी लम्हे दूर नहीं होती थी। जब वो लेटती तो वो नमी आंखों के गोशों से निकलकर तकिए में जज्ब होने लगती। वो उससे बहुत मोहब्बत करती थी, मगर उसकी तरबियत उन्होंने बहुत सख्त गिरी से की थी। स्कूल और फिर कॉलेज वो उनकी निगरानी में जाती थी और उनकी निगरानी में आती, जिसके लिए उन्हें फैक्ट्री से दो दो चक्कर लगाने पड़ते, मगर अपनी थकन की परवाह नहीं करती थी। उनके खौफ से उसने कोई सहेली नहीं बनाई थी कि दोस्ती में रवाबित बढ़ते हैं जो उन्हें कभी पसंद नहीं थे।
उसने अपनी कोर्स की किताबों से दोस्ती कर ली थी, जिसके नतीजे में वो स्कूल से कॉलेज तक फर्स्ट पोजीशन लेती रही। बाप को उसने नहीं देखा था। वो उसकी पैदाइश के दो माह बाद दुनिया से रुखसत हो गया था। उन्होंने उसे माँ बाप दोनों की तवज्जो दी थी। वो बीए का एग्ज़ाम देकर फारिग हुई थी जब एक रात उन पर फालिज का हमला हुआ और वो बर वक्त तिब्बी सहूलत ना मिलने के बाइस बिल्कुल ही लाचार और माजूर हो गई थी। वो तौलिया फैक्ट्री में सुपरवाइज के तौर पर काम करती थी। बहुत मेहनत, लगन, दयानतदारी से वो अपने फ़राइज़ अंजाम देती थी और मुकम्मल बापर्दा होकर घर से निकलती। फैक्ट्री में भी उनका पर्दा कायम रहता। वहाँ उनकी बहुत इज्जत की जाती थी। पहली वजह थी कि उनके पढ़ने के बाद घर के और दवाइयों के अखराजात की ज़िम्मेदारी उसके कंधों पर आ गई थी और उसने उनसे इजाज़त लेकर फैक्ट्री में दरख्वास्त दे दी थी, जहां उसकी मामा की शानदार कारकर्दगी की बिना पर उसे माँ के ओहदे पर ही रख लिया गया था और उसने चंद हफ्तों में ही साबित कर दिया था कि वो माँ की तरह ही मेहनती, मुखलिस और अपने काम से पूरा पूरा इंसाफ करने वाली थी। शुरू शुरू में चची और चचा ने बहुत बातें सुनाई थीं उसकी मुलाजमत पर, ये जानते हुए भी कि क्यों नौकरी कर रही है। उसने भी माँ की तरह उनकी तरफ से कान बंद कर लिए थे। कुछ अर्सा पहले माँ पर दोबारा अटैक हुआ था और ये इतना शदीद हुआ था कि वो होशो खिर्द से अक्सर बेगाना रहने लगी थी। डॉक्टर ने मतला कर दिया था कि अब जानबर होना नामुमकिन है। उनकी ज़िंदगी हवा की जद में रखे चिराग की मानंद है और वो चिराग बुझ गया था। साथ उसकी ज़िंदगी में भी अंधेरा ही अंधेरा फैला गया था। दुनिया दिखावा के लिए चचा और चची ने भावज के दुख में आंसू बहाए थे और भाई के हिस्से की जायदाद खामोशी से हड़प कर गए थे। वो माँ के जनाजे के साथ घर आ गई थी। उनके आखिरी सफ़र पर रवाना होते ही उसे भी घर से निकाल दिया गया था, ये एहसास किए बगैर कि वो जवान बेआसरा लड़की कहाँ जाएगी। रहमत बाबा, जो चची के पुराने मुलाजिम थे, अपने सर्वेंट क्वार्टर में उसे ले आए थे। वो और उनकी बीवी हमें वक्त उसकी दिलजोई में लगे रहते थे, मगर वो जैसे ज़िंदा रहने के तमाम जज्बे, तमाम एहसासात खो बैठी थी। खामोश बैठी खलाओं में घूरती रहती। बाबा साहब, घर वाले कहाँ गए हैं? रहमत बाबा ने हाथ में पकड़ी तस्बीह के आखिरी दाने पढ़े और तस्बीह चूम कर कुर्ते की जेब में डालते हुए उस खुशपोश खूबरू नौजवान की तरफ बगौर देखा जो बहुत शाइस्तगी और अदब से उनसे मुखातिब हुआ था। साथ उसके एक खातून भी थी जो लाइट ब्लू साड़ी में मलबूस बहुत पुरवकार और अज़हद इज़्तिराब और बेचैनी का शिकार लग रही थी। बेगम साहिबा और साहब मुल्क से बाहर गए हैं, अब नामालूम कब आए। उनकी बेटी, मेरा मतलब है उनके और भी बच्चे होंगे, सब साथ गए हैं। वो खासी घबरा गई थी। बेगम साहिबा की सिर्फ दो बेटियां हैं, दोनों ही शादीशुदा हैं, वो अपने ससुरालों में हैं। मामा, भाईजान ने एड्रेस तो गलत नहीं दे दिया?
मोहतरमा, कंदील साहिबा का घर यही है। वो नौजवान जो उमैर था, मामा से सरगोशी करने के बाद सामने खड़े सफ़ेद बुजुर्ग से इस्तफसार करने लगा। जी हाँ, वो यहीं रहती हैं, लेकिन आप कौन हैं? रहमत बाबा जो बहुत गौर से मामा की शक्ल देख रहे थे, यकदम चौंक कर बोले। उनके लहजे में अजीब सरासीमगी थी। नहीं, ये नहीं पूछिए बड़े मियाँ, वरना डंडे खाने का इम्कान बढ़ जाएगा, वो आहिस्तगी से बुड़बुड़ाया। कहाँ है वो? मैं उससे मिलना चाहती हूँ। मामा इस तरह में जल्दी से आगे बढ़ी। बेगम साहिबा, आपका नाम अफशीन तो नहीं है? बाबा जो बहुत गौर से उन्हें देख रहे थे पूछ बैठे। जी जी हाँ, मगर आपको कैसे मालूम हुआ, जबकि मैं आपको पहली बार देख रही हूँ? जी वो नूरीन बेटी अक्सर आपका जिक्र करती थी कि आप उनकी शक्ल से बहुत मिलती हैं और आपको वो बहुत याद करती थी। रहमत बाबा की बूढ़ी आवाज़ भरा गई थी। अफशीन को ज़मीन आसमान घूमते हुए महसूस हुए। बेशक नौरीन का घटिया और शर्मनाक अमल उन्हें भी लोगों, खुसूसन ससुराल के लोगों और शौहर सुहेल अहमद की निगाहों में हमेशा के लिए गिरा गया था। नूरीन की ख़ताओं का उन्हें खमियाजा भुगतना पड़ा था, मगर जब ज़ख्म लगता है तो दर्द भी तब तक महसूस होता है, फिर रफ्ता रफ्ता ज़ख्म मुंदमिल हो जाता है, दर्द का एहसास भी ख़त्म होता जाता है और एक वक्त आता है कि ज़ख्म, दर्द, तकलीफ़, हर शय इंसान फरामोश कर बैठता है। उनके दिल में भी एक मुद्दत गुजरने के बाद तकलीफ़ की जगह कसक ने ले ली थी। थी से क्या मुराद है आपकी बाबा? नूरीन कहाँ गई है? उनका दिल बंद होने लगा। वहाँ बेगम साहिबा, जहाँ जल्द या बदेर हम सबको एक दिन जाना है। उन्होंने आसमान की सिमत उंगली उठाई। उनके अंदर दर्द की एक आग थी जो सर तापा फैलती चली गई। उसने जो कुछ किया उससे कतई नज़र वो उसकी माँ जाई थी। खून का एक ऐसा रिश्ता जो मरकर भी नहीं टूटता। उन्हें महसूस नहीं हुआ कब उनके आंसू बेइख्तियार होकर चेहरे को भिगोने लगे। बदबख्ती की इंतहा थी। बहन के आखिरी दीदार से भी वो महरूम रही थी और उसने एक बगावत, एक गलती, एक पसंद को पाने जुनून में कैसी सजा पाई थी कि उसके जनाजे को अपनों का कंधा भी नसीब ना हुआ था। जिस शहर में उसके अपने भरे पड़े थे, उस शहर के शहर खामोशा में वो किसी लावारिस, गुमनाम, बेशनाख्त मुसाफिर की तरह दफना दी गई थी। कितना इबरतनाक अंजाम था उसकी मोहब्बत और बगावत का। रहमत बाबा ने उसकी ज़िंदगी की तमाम कहानी उन्हें सुना दी थी। नूरीन ने जज्बात की पेचीदा राहों का इंतखाब करके ख़ुद को मुसलसल अजाब में रखा था। यावर को कत्ल के केस में उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई। कंदील दो माह की हुई तो जेल से उसकी मौत की खबर आई। एक सिपाही को हलाक करके उसने जेल से फरार होने की कोशिश की थी और इस तरह वो पुलिस की गोलियों का शिकार हो गया। यावर के भाई उसे और कंदील को अपनी कोठी में ले आए, क्योंकि यावर का जायदाद में आधा हिस्सा था।
रिश्तेदारों की बातों की वजह से वो बेवा भावज और यतीम भतीजी को ले तो आई, मगर वही सलूक किया जो बेसहारा और कमज़ोर लोगों के साथ किया जाता है। एक कमरे और छोटे से सहन पर मुश्तमिल क्वार्टर उन्हें दिया गया था। नूरीन पहले की तरह ही फैक्ट्री में मुलाजमत कर रही थी। वो बहुत दुखी औरत थी। इतनी कम उम्री में उनकी तरह इबादत गुजार, बाप पर्दा और नेक औरत मैंने अपनी तवील ज़िंदगी में नहीं देखी बेगम साहिबा। मुझ पर तो उन्होंने इतना अजीम एहसान किया है कि मैं उसका बदला उतार ही नहीं सकता। मेरी बेटी एक लड़के के चक्कर में बहुत बागी और गुस्ताख हो गई थी। उसकी माँ समझा बुझा कर परेशान हो गई। मैंने उसे बहुत प्यार से समझाना चाहा, मगर वो कुछ सुनने मानने को तैयार न थी। शादी के दिन करीब आ रहे थे। उसके एक रात वो हमारे सोने के बाद समझी हमारी इज्जत को नीलाम करने घर से निकल गई थी। वो तो भला हो नौरीन बीबी का, जिन्होंने नामालूम कब से उस पर नजर रखी हुई थी। उन्होंने उसे पकड़ लिया और समझा बुझा कर हमारे पास ले आई। उनकी ज़बान में इबादत गुजारी और अल्लाह के खौफ ने ऐसी चाशनी और तासीर पैदा कर दी थी कि मेरी बेटी ने तौबा कर ली। मुझसे और अपनी माँ से माफ़ी मांगी और खुशी खुशी हमारी दुआओं तले इस घर से रुखसत हुई थी। अगर नूरीन बेटी मेरी बेटी को गुमराही से बचाकर अच्छे रास्ते की निशानदेही ना करती तो हम तो बदनामी से मर चुके होते। उन्होंने अपनी ज़िंदगी का मकसद यही बना लिया था। फैक्ट्री में भी बेशुमार लड़कियों को संवारा है उन्होंने। कभी ऐसा होता है ना, रुसवाइयों की पुरफरेब अंधेरी राहों पर चलने वाले लड़खड़ा कर गिरते हैं, घायल रूह और जिस्म लिए दूसरे लोगों के लिए मशअल राह बन जाते हैं। रहमत बाबा अपने गांव जा रहे थे क्योंकि साहब लोग तवील अरसे के लिए मुल्क से बाहर गए थे। तमाम मुलाजमीन की छुट्टी कर दी गई थी। वो अपनी तमाम तकलीफ़ें और शिकायतें भूल कर बहन की मोहब्बत में डूब चुकी थी। दूसरा बड़ा बोझ उनके ज़मीर पर बेटे के इस काबिल मज़म्मत अमल का था, जिसके नतीजे में वो लड़की जो उनकी भांजी थी, नूरीन की बेटी कंदील का मुस्तकबिल वो तारीक कर चुका था और अब माँ के वजूद से भी वो महरूम हो गई थी। वो उसे सीने से लगाकर माजी को फरामोश करके अपने घर ले आई थी। वो जो तन्हाई, रुसवाई और माँ की अब्दी जुदाई के दुख से निढाल और बेजान हो रही थी, अचानक खाला का मेहरबान अपनायत मोहब्बत से लबरेज वजूद देखकर उनके सीने में मुंह छुपाकर अपनी हरमा बख्ती पर फूट फूट कर रोई थी। ये एहसास ही कितना फरहत बख्श जां फिजा था कि उसका भी कोई है, उससे मोहब्बत करने वाला, चाहने वाला, ख्याल रखने वाला। वरना माँ के सिवा इस ज़िंदगी में पहले किताबें रिश्ते रखती थी, फिर फैक्ट्री की जॉब उसके रिश्तेदार बनी थी।
कंदील बेटी, इस घर को अपना घर समझना, बिल्कुल भी खुद को गैर समझने की ज़रूरत नहीं है। अफशीन बेगम ने प्यार से उसके गाल थपथपाए थे। वो उनके तवील, खूबसूरत से लॉन वाले आलीशान घर को देखकर मरूबियत के साथ साथ एहसास कमतरी का शिकार भी हो गई थी। वो उसे खूबसूरत कमरे में खुद छोड़कर तन्हाई में खूब रोना चाहती थी। आराम करो, सुबह मैं तुमसे बात करूंगी। मुलाजमा के हाथ दूध भेज रही हूँ, वो ज़रूर पी लेना, ठीक है? वो हदायत देकर उसकी पेशानी चूम कर चली गईं। वो कमरे की आराइश ज़ेबाइश देखती हुई अपने कल और आज पर गौर करने लगी। अफशीन बेगम ने नौरीन के इंतकाल की खबर और उसकी आप बीती खाला सफ़िया को सुना दी थी। दोनों उसकी मौत पर खामोशी से आंसू बहा रही थीं। अफशीन बेगम की हालत अबतर थी। बेटी, Maaz के जज्बात तुम जानती हो कितना बदजन बदख्वाह है। नौरीन के मामले में बचपन के वाक़ये को किस तरह याद रखा है उसने, और देख किस तरह जहानत और चालाकी से उनकी खबरें लेता रहा, जो ऐन वक्त पर अपने इंतकाम की कसम भी पूरी कर ली थी। सिर्फ यावर के बारे में ना जान सका कि वो बहुत पहले ही अपने अंजाम को पहुंच चुका था, और शायद नूरीन की फालिज से माजूरी का भी उसे इल्म ना रहा होगा, वरना इस तरह हद से ना गुजरता। खैर, वो तो तुम्हारे वहां जाने को पसंद नहीं कर रहा था, और अब उसकी बेटी को इस घर में किस तरह बर्दाश्त करेगा। उसका गुस्सा और मजाज की तेज़ी मैंने अब देखी है, और मुझे यही फिक्र खाए जा रही है अब क्या होगा। खाला को उन्होंने तसल्ली देकर कमरे में भेज दिया था। Maaz की तरफ से उन्हें भी किसी अच्छे रद्द-अमल की तवक्को हरगिज़ नहीं थी, मगर उन्हें इत्मीनान था और उनकी मोहब्बत के आगे वो हथियार डाल देता है। वो लाख गुस्सा वर ज़िद्दी हर धर्म सही, मगर ये भी हकीकत थी। उनसे बेपनाह मोहब्बत करता था, इबादत की हद तक वो उसकी मुंतज़िर थी। क्योंकि उमैर को कह चुकी थी कंदील के मुतल्लिक Maaz को आगाह ना करे, क्योंकि खबर सुनकर उसे सीधे यहीं आना था। कंदील को भी उन्होंने बेखबर रखा था। पहले मरहले में उस बिफरे तूफान को एतदाल में लाना था। कंदील को कायल करना ज़्यादा मुश्किल ना था इन हालात में कि वो नौरीन के माजी से वाकिफ़ थी। मामा, जो मैंने सुना वो दुरुस्त है? हस्बे तवक्को वो दंदनाता हुआ सुर्ख चेहरा, लहू रंग आंखें लिए अंदर आया था। उसके अंग अंग से जैसे शरारे निकल रहे थे। हाँ, इसमें गलत होने वाली कौन सी बात है? अपनी माँ के मरने के बाद वो तन्हा रह गई थी। आपके जुर्म का कुछ एहतसाब मुझे भी अदा करना है। मुझ में अभी इंसानियत मरी नहीं, जिंदा है। इंसानियत नहीं मामा, यूं कहिए बहन की मोहब्बत जिंदा है। वो जलती लकड़ी की तरह चटखा। फिलहाल माजी दफन हो चुका है और मैं गढ़े मुर्दे उखेड़ना नहीं चाहती। आपको अपना इंतकाम पूरा करना था सो कर चुके। अब आप किसी मामले में कोई मुदाखलत नहीं करेंगे। कंदील से आपका रवैया बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए। नौरीन तबई मौत मरी है। अगर उसकी मौत की जिम्मेदारी आपके उस घटिया फेल पर होती तो मैं कभी आपको माफ़ नहीं करती। कंदील के बारे में मैं अब कोई बात नहीं सुनूंगी।
मामा, आप खुद सोचिए किस रिश्ते से आप लोगों से उसे मुतारिफ करवाएंगी। उसका इस घर में रहने का कोई जवाज़ नहीं है। बहुत मायूब और नापसंदीदा रिश्ता है इस घर से उसका। मैं उसे यहाँ रहने नहीं दूंगा। जिसकी माँ इस घर को रुसवाइयों और आहों में गर्क करके चली गई थी, उस लड़की की जिंदगी जहन्नुम बना दूंगा मैं, वरना उसे आप खुद यहाँ से निकाल दें। उसका लफ्ज लफ्ज शरारा था। ठीक है, फिर वो अकेली नहीं जाएगी, मैं भी उसके साथ जाऊंगी। ये घर तुमने बनवाया है, तुम्हारा पैसा लगा है यहाँ, इसीलिए तुम हाकिमियत जता रहे हो। मलकियत का एहसास है, माँ का एहतराम भी तुम्हारे दिल से निकल चुका है। मैं भी यहाँ नहीं रहूंगी। वो भी ये लहजे में फैसला कुल अंदाज में बोली। उनका ये अंदाज, ये लहजा वो कभी बर्दाश्त नहीं कर पाता था। उसने हाथ से अपना सर पकड़ते हुए गहरा सांस लिया, जैसे अपने तने हुए दहकते आसाब पर काबू पाने की कोशिश कर रहा हो। वो दूसरी मर्तबा उसके लिए ज़हनी अजियत का बाइस बनी थी। आपको कोई हक नहीं मामा मेरी मोहब्बत, मेरे जज्बों को अजरा करने का। आपने जो मेरे इख्तियारात पर अपनी मर्जी को फौकियत देकर मेरी हैसियत को अजरा तरीन कर दिया है। ये बात नहीं है मामा, आप मेरी बात समझ नहीं पा रही हैं। जाल में धाड़ते शेर जैसी हालत थी उसकी। ठीक है, आपको इख्तियार है, आपका घर है, जैसे चाहे रखें आप यहाँ, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। वो हमेशा की तरह उनकी मोहब्बत के आगे बेबस हो गया था। देखता हूँ तुम किस तरह रहती हो यहाँ। वो तसव्वुर में कंदील से मुखातिब हुआ था, फिर बर्क रफ्तारी से कमरे से निकल गया, ये महसूस किए बिना कि दीवार से टेक लगे एक वजूद ने हैरानगी और नफरत से उसे दूर तक घूरा था। कंदील, आओ बेटी, क्या बात है, नींद नहीं आ रही? उसे अंदर दाखिल होते देखकर वो कसदन शर्मिंदा हो गई थी। उसके चेहरे के तासुरात कुछ अजीबो गरीब से नाफहम थे। आंटी, वो वो शख्स कौन है? सब कुछ सुनने के बावजूद वो यकीन ना करना चाह रही थी। वो Maaz है, मेरा बड़ा बेटा और आपका मुजरिम। उन्होंने निगाहें चुरा कर शाइस्तगी से कहा। आंटी, वो उनके गले लगकर शिद्दत से रोने लगी। उसका अगवा करना और बार बार पूछने पर भी ना बताना, मुबहिम और पेचीदा गुफ्तगू उसे लम्हे भर में अदराक हो गया था। अपनी माँ की नादानी उसे भी पुरखार राह पर घसीट ले गई थी। वो उस शख्स से नफरत करती रही थी, मगर अब खुद शर्मिंदगी महसूस कर रही थी। वो किस तनफ़ुर, कराहत से उसकी माँ का जिक्र कर रहा था और किस कतियत से उसके यहाँ रहने पर मोतरज़ और मुतनफ़िर था। उसका दिल यहाँ रुकने के लिए लम्हे भर को तैयार न था। इज्जत नफ्स से बढ़कर कोई शय अजीज़ नहीं होती। उसने फैसला कर लिया था वो बहुत जल्द यहाँ से चली जाएगी, किसी हॉस्टल में रिहाइश पजीर हो जाएगी। जॉब अभी उसकी बरकरार थी। शादी के बाईस एक माह की छुट्टी ली थी कि बाद में अशरफ साहब के रवैये पर मुनहसिर होगा कि वो उसकी मुलाजमत करने पर एतराज़ करेंगे तो छोड़ देगी, और उसका वो दानिशमंदाना फैसला बेहतर साबित हुआ था, क्योंकि दूसरी जगह जल्द नौकरी मिलना नामुमकिन था।
Maaz अभी अपने हवासों में नहीं है बेटा, तुम उसकी बात का ख्याल मत करना। मेरे होते हुए तुम्हें किसी परेशानी की ज़रूरत नहीं और Maaz ने जो तुम्हारे साथ किया उसके लिए मैंने उसे माफ़ नहीं किया। वक्त आने पर उसे उसका अजाला करना पड़ेगा, तुम ख्याल नहीं करना बेटा। ज़िंदगी में जमूद तारी था। आंटी के बेहद मना करने के बावजूद उसने फैक्ट्री जाना शुरू कर दिया था। आंटी उसके दलाइल के आगे खामोश हो गई थी। वो सुबह की निकली शाम को आती थी और घर के काम में उनके मना करने के बावजूद लग जाती थी। Maaz से उसका अभी तक सामना नहीं हुआ था। वो दानिस्ता उसकी मौजूदगी में कमरे से बाहर नहीं निकलती थी। वो भी शायद ऐसी ही एहतियात करता था जो अब तक सामना नहीं हुआ था। घर में आंटी और उमैर का रवैया बहुत अच्छा था। नानी सफ़िया भी अक्सर उसके पास आ बैठती थी। अम्मी की याद अक्सर उसे रुलाती रहती थी और अक्सर वो बेचैन सी होकर कमरे में टहलने लगती। उसे यहाँ आए तीन हफ्ते गुजर चुके थे। रात को वो अक्सर कमरे के बाहर किसी के चलने फिरने की आवाज़ें सुना करती। कभी ऐसा लगता जैसे किसी कमरे का दरवाज़ा खोलकर बंद किया गया हो। कुछ देर खामोशी छा जाती, उसके बाद वक्फे वक्फे से ऐसी ही आवाज़ें आने लगती। शुरू शुरू में उसने यही सोचा कि घर के लोग ही होंगे और किसी से दरियाफ्त करना उसे अच्छा महसूस नहीं हुआ। फिर रफ्ता रफ्ता दरवाज़ा खुलने, बंद होने, चलने फिरने की भारी जूतों की आवाज़ों में शिद्दत आती गई। अब बाज़ औकात ऐसा लगता जैसे कोई उसके कमरे के बाहर घुटी घुटी आवाज़ में कह कहे लगा रहा हो। और रात को अजीब वाकया हुआ। वो नमाज से फारिग होने के बाद सपारा पढ़ने बैठ गई। उससे फारिग होने के बाद वो बेखबर सो गई थी। अभी उसे लेटे ज़्यादा देर नहीं हुई थी। उसे लगा दरवाज़ा किसी ने आहिस्तगी से नॉक किया हो। वो नींद में होने के बावजूद चौकन्ना हो गई थी। दस्तक फिर बहुत आहिस्तगी से दोबारा हुई। वो दुपट्टा ओढ़ती हुई उठी और दरवाज़ा खोल दिया। उसका ख्याल था आंटी या नानी होंगी, मगर बाहर कोई न था। राहदारी सुनसान पड़ी थी। उसने नींद से बोझल आंखें खोलकर अच्छी तरह चारों तरफ देखा, मगर कोई मौजूद न था। वो चंद लम्हे खड़ी सोचती रही कि दरवाज़ा बजाया गया था या उसे नींद में महसूस हुआ था। वो दरवाज़ा बंद करके अंदर आना चाहती ही थी कि यकलख्त उसकी निगाह सामने कमरे की तारीकी में खिड़की से झांकती दहशतनाक सूरत पर पड़ी। खौफ दर खौफ की कैफियत में वो जैसे सकते का शिकार हो गई थी। जिन भूत पर वो यकीन नहीं रखती थी, पर इस वक्त जो सूरत उसके सामने थी वो इंसानी सूरत तो हरगिज़ न थी। बड़ी बड़ी सुर्ख आंखें, शोले की मानंद चमकती लंबी ज़बान, बड़े बड़े खौफनाक दांतों की कतार, नाक की जगह दो सियाह गढ़े, पूरा चेहरा लंबे बालों से ढका था। उसे अपनी जानिब देखता पाकर उन भयानक दांतों के दरमियान से घुटा घुटा कहकहा बरामद हुआ।
कहकहे की आवाज़ सुनते ही उसका सकता जैसे टूटा था। उस सफ़ेद लबादे में भी हलचल हुई थी। कबल इसके कि वो उस तक पहुँचता, उसने अपने डरते कांपते वजूद को बमुश्किल अंदर घसीटा था और दरवाज़ा लॉक करके ही खौफ से बेहोश होकर गिर गई। उसकी आंख खुली तो बाहर से दरवाज़ा मतवातिर बजाया जा रहा था। उसने मुतहविश निगाहों से दरवाजे की सिम देखा। रात का वाकया उसके जहन की स्क्रीन पर प्ले था। खौफ व दहशत से वो अभी भी लर्जा थी। बाहर से दरवाज़ा पीटने के साथ नानी जान की आवाज़ भी आई तो उसने जल्दी से उठकर दरवाज़ा खोल दिया। खैरियत तो है ना बेटा, कब से दरवाज़ा बजा रही हूँ? वो अंदर आती हुई गोया हुई। अरे आज फैक्ट्री नहीं जाना क्या? उसे रात के हुलिये में देखकर वो हैरानगी से इस्तफसार करने लगी क्योंकि सुबह नाश्ता वो उनके साथ ही करती थी। फिर दस बजे नौरीन और उमैर Maaz के साथ दूसरी शिफ्ट लगाते थे। जिस्म में दर्द और सुस्ती महसूस हो रही है, सोच रही हूँ छुट्टी कर लूँ। हाँ कर लो, मुझे भी तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही है। वो उसके उतरे उतरे जर चेहरे को देखकर बोली, नानी जान, आप नाना जान को क्या कहकर मुखातिब करती थी? जान, जानू या दिलबर जानी? उमैर ने उनके नज़दीक बैठते हुए नहायत भोलपन से कहा, जबकि करीब बैठी गाजर के हलवे के लिए गाजरें साफ करती हुई अफशीन बेगम और कंदील मुस्कुरा उठी थी। अरे अफशीन बेटी, तुम्हारा ये लौंडा तो बिल्कुल ही बेहया है। लो भला मुझसे ऐसे सवाल पूछता है जो कभी मेरी सहेलियों ने भी मारे लाज के नहीं पूछे। नानी जान मारे लजाजत के सुर्ख पड़ गई। नानी प्लीज शर्माइए नहीं, आपको नाना की कसम बताइए ना। वो छिली हुई गाजर उठाकर खाता हुआ बोला, लड़के बावला हो गया है तू, लो भला क्या बोलूंगी, कभी राशिद के अब्बा या जरीना के अब्बा कह दिया करती थी। और तब क्या क्या करती थी जब कोई अब्बा कहने वाला दुनिया में नहीं आया था। गजब खुदा का, आजकल के लड़कों को तो जरा भी शर्म नहीं है। अच्छा अच्छा बता देती हूँ, मुझे मालूम है जब तक पूछ नहीं लोगे चैन नहीं लेने दोगे। वो शादी के शुरू शुरू के दिन थे। तुम्हारे नाना के किसी दोस्त ने हमारी दावत की। नानी जान के चेहरे पर माजी के खूबसूरत रंग दमकने लगे। हम दोनों गए, उनके दोस्त के घर वालों ने बहुत आओ भगत की। मेरी नंदों ने मुझे बिल्कुल दुल्हन की तरह सजा संवार कर भेजा था। दुल्हन देखने के शौक में वहां बहुत सारे बच्चों ने मुझे घेर लिया। मेज़बान औरतें भी खातिर मदारात के बाद अपने अपने कामों में लग गईं, क्योंकि वक्त बहुत हो गया था। तुम्हारे नाना ने बाहर मर्दाना बैठक से कोई पैगाम नहीं भेजा कि कब चलना है। वो बाहर दोस्तों में मगन थे। घर की खवातीन मुझे भूल कर कामों में मसरूफ हो गईं। शाम ढलने लगी तो मैंने एक छोटी बच्ची से कहा, बाहर अपने भाई से बोलो अंदर दुल्हन बुला रही है, क्योंकि तुम्हारे नाना ने आते वक्त उस बच्ची को प्यार किया था। चंद लम्हे बाद वो बच्ची भागती हुई आई और बोली, भाई दरवाजे के बाहर खड़े हैं। मैं गरारा संभालती हुई दरवाजे पर पड़ा पर्दा उठाकर देखा तो कोई स्याह रंगत और लंबी मूछों वाला आदमी हैरान और परेशान खड़ा था।
उस पर नज़र पड़ते ही मैं उल्टे पाँव अंदर को हुई। उस बच्ची से पूछा, वो किसको बुला लाई है? तो बोली, आपने कहा था अपने भाई को बुला लाओ, मैं अपने भाई को बुला लाई। मारे शर्मिंदगी के मेरा बुरा हाल था, क्योंकि अपनी नंदों से ऐसे ही बोलती थी। वो आदमी समझ गया था, उसने तुम्हारे नाना को भेज दिया और वो इतना बरहम हुए कि पूछ नहीं, और आइंदा मैंने भी उनके साथ जाने से तौबा कर ली। नानी के लबों पर धीमी मुस्कुराहट थी। उमैर ने बेसाख्ता कह कहा लगाया था। कंदील और अफशीन बेगम मुस्कुराने लगी। कंदील, कभी तो हंस दिया करो, बहुत कंजूस हो इस मामले में। वो उसे साथ लेकर लॉन में आ गया था। जाती गर्मी आती सर्दी की ये शाम बहुत सुहानी थी। धीमी धीमी चलती हवा उसके बालों को बखेरती अच्छी लग रही थी। उमैर ने उसे खुले दिल से वेलकम कहा था और बहुत पुरखलूस अंदाज में उसका ध्यान रखता था। कभी महसूस ही नहीं हुआ ये उस जालिम सफाक वहशी का भाई है। उमैर, वो सामने जो कमरा है वो किसका कमरा है? उसने ऊपर रंग बिरंगी फूलों वाली बेलों से लदे कमरे की तरफ इशारा किया जहां रात को उसने भयानक तरीन मखलूक देखी थी। वो कमरा राहिल चचा का था और उसी कमरे में उन्होंने खुदकुशी की थी। मामा उस कमरे में किसी को नहीं जाने देती, उन्हें कुछ वहम से हैं। हफ्ते में उसकी सफाई होती है, फिर कमरा बंद रहता है। उमैर बहुत संजीदगी से बता रहा था और उसके समात में रात को मुतअद्दिद बार दरवाज़ा खुलते बंद होने, भारी जूतों समेत किसी की चहलकदमी, घुटे घुटे कह कहे, उसके कमरे के दरवाजे पर दस्तकें। उसे अपना सांस बंद होता महसूस हुआ। वो कमरा उसके सामने वाली रो में बना था और उसके दाएं बाएं आंटी और नानी जान के कमरे थे। वो बुरी तरह धड़कते दिल को पकड़कर नीचे बैठ गई थी घास पर। थक गई। उसकी हालत से बेखबर उमैर भी उसके करीब ही बैठ गया। तुम कॉलेज नहीं गए आज? Maaz नामालूम लॉन के किस गोशे से बरामद हुआ था। वो वो भाई जानी, आज मूड नहीं बना। Maaz के कड़े तेवर उसे हस्बे आदत गड़बड़ा गए। आइंदा ऐसी बेकायदगी बर्दाश्त नहीं करूंगा, चलो अपने कमरे में जाओ। वो खासा डपट कर सर्द लहजे में बोला था। उसका अंदाज ऐसा था जैसे वो नर्सरी में पढ़ने वाला मासूम छोटा बच्चा हो। उमैर बहुत सादतमंदी से सर झुकाकर अंदर की जानिब बढ़ गया था। कंदील ने भी अंदर जाने के लिए कदम बढ़ाए थे। आप फैक्ट्री किसकी इजाज़त से जा रही हैं? वो कदम बढ़ाकर उसके आगे आकर खड़ा हो गया था। ये मेरा ज़ाती मामला है जिसके लिए मैं किसी की इजाज़त की पाबंद नहीं हूँ। वो भी उसी के लहजे में बोली, आप भूल रही हैं, अपनी मर्जी की पाबंद आप अपने घर में हो सकती हैं। फ़िलहाल आप मेरे घर में बराजमान हैं और यहाँ आप ऐसा कोई काम नहीं करेंगी जिससे मेरी इज्जत पर हर्फ आने का अंदेशा हो। अल्फाज से ज़्यादा उसका लहजा अहानत अमेज था।
मैं यहाँ ज़बरदस्ती नहीं आई, आंटी लाई हैं और मेरा यहाँ पर मुस्तकिल रहने का इरादा भी नहीं है। जब मुझे जगह मिल जाएगी चली जाऊंगी। उसकी कम ज़र्फी और तज़लील उसका पूर पूर सुलगा गई। ओह रियली? उसका तहकीराना अंदाज तंज और हकारत से बोझल था। उसने पहली बार उसे बगौर देखा था। सियाह कॉटन के सूट पर जर्दो सियाह प्रिंटेड दुपट्टे के हाले में उसका सुर्ख चेहरा खासा दिलकश और जाज़िब नज़र था। वो गुस्से में अंदर चली गई थी। Maaz के लबों पर आसूदा सी मुस्कुराहट चमक कर मादूम हो गई थी। वो उसके घर में आमद के बाद से ज़्यादातर कारोबारी मामलात के बाइस बाहर ही रहता और घर में आने के बाद ज़्यादातर अपने कमरे में होता था। इस गुरेज के बाइस उसे मालूम ही ना हो सका कि कंदील फैक्ट्री जा रही है। कल दोपहर को एक दोस्त के पास फैक्ट्री एरिया गया तो वहां से वापसी पर कंदील उसे एक फैक्ट्री से निकलती नजर आई। उसने अपने ज़राए से मालूम कर लिया कि वो वहां सुपरवाइजर के तौर पर काम करती है। ये बात उसकी तबीयत पर गिरा गुजरी थी। उसका लेदर का बिजनेस बहुत वसी था, मुल्क के आला तरीन कारोबारी फैमिलीज में से एक था। उसके घर की रिहाइश पजीर लड़की एक मामूली सी जॉब कर रही थी, वो भी उसके घर में रहकर। उससे बात करने के ख्याल से ही वो आज जल्दी आ गया था। इत्तफाकन वो भी उमैर के साथ लॉन में बैठी नजर आ गई और वो सीधा वहीं चला आया था। सच कह रही हूँ बेटी? नानी जान खौफ के मारे कपकपा उठी थी। कंदील ने तन्हा पाकर उन्हें वो तमाम पुरअसरार वाकयात सुना डाले थे जिसमें वो रात का भयानक तरीन वाकया भी था। नानी जान, बिल्कुल सच कह रही हूँ, मैंने किसी से भी जिक्र नहीं किया कि कोई ये समझे यहाँ रह भी रही है और बातें भी बना रही है। मुझे रात से बहुत डर लग रहा है। वो उनके करीब खौफजदा बैठी थी। डर तो मुझे भी लग रहा है बेटा, शायद वो राहील की रूह है। अफशीन बता रही थी मरने से पहले वो कुछ पागल हो गया था, खामखा कह कहे लगाने लगता, तन्हा बातें करता था, फिर बिला मकसद कमरे के चक्कर लगाता रहता था। अब क्या होगा? मुझे भी डर लग रहा है। सुना है रूह का इंतकाम बहुत बुरा होता है बेटा। मेरी मानो तो तुम अपना कहीं अलग ठिकाना कर लो। अगर मेरी बहुएं इस काबिल होती तो मैं तुम्हें अपने साथ ले जाती, मगर वो मेरा वजूद बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है। मैं बुढ़ापे में इधर उधर वक्त गुजारती हूँ, वो तुम्हें किस तरह बर्दाश्त करेंगी? उनके लहजे में इस उम्र में बेटों और बहुओं की बेमुरव्वती बेहिसी बोल रही थी। वो रात उसने उनके कमरे में ही गुजारी। नानी जान जब तक जागती रहीं खौफजदा रहीं। उनका ख्याल था राहील का भूत उसके पीछे लगा है, क्योंकि वो नौरीन की बेटी है और राहील ने नौरीन की वजह से खुदकुशी की थी। अब वो अपना इंतकाम उससे लेना चाहता था और रूह के इंतकाम के कई डरावने वाकयात उन्हें याद आ रहे थे, जिन्हें सुना सुना कर वो डर रही थी और डर डर कर सुना रही थी। फिर वो सो गई और उनके बेहंगम खराटे पूरे कमरे में बिखरने लगे। कंदील खौफ से सहमी हुई उनके करीब ही लेटी रही थी।
सुबह नाश्ता करके सबके बहुत रोकने के बावजूद वो ड्राइवर के हमरा अपने बड़े बेटे के यहाँ न्यू टाउन चली गई थी। कंदील के अलावा वो सब ही हैरान थे उनके इस तरह अचानक चले जाने से। ऐसी भी क्या अचानक पोते पोतियों की याद आई कि झटपट चली गई? अफशीन बेगम की हैरानगी हद से सवा थी। आप परेशान मत हो मामा, मैं कल जाकर उन्हें ले आऊंगा। Maaz बखूबी जानता था वो खाला को माँ की तरह चाहती हैं और उन्हें अपने यहाँ ही रख कर खुशी होती थी। मामा को अफसुर्दा देखकर वो बेचैनी से बोला, आंटी ये रख लें। कंदील जो अभी फैक्ट्री से आई थी, आज उसे तनख्वाह मिली थी। उसने हज़ार का नोट अपने अखराजात के लिए रखा और दूसरे हज़ार के नोट उनके पास टेबल पर रख दिए। ये क्या है बेटा? उन्होंने हैरानगी से एक नज़र नोट पर डाली, फिर उसका हाथ पकड़कर अपने करीब बिठा लिया, जबकि सामने सिंगल सोफे पर बराजमान Maaz की निगाहें उसके चेहरे पर थीं। आंटी ये किराया है, आप मुझे साथ ले आई और मैं ना चाहते भी आपके साथ इसीलिए आ गई कि पै दर पै सदमात से संभल नहीं पाई थी और इतनी जल्दी मैं अपने लिए रिहाइश भी कहीं नहीं देख सकती थी। आपके साथ आते हुए मैंने यही फैसला किया था कि आपके यहाँ रहने का मैं मुआवजा दूंगी। इस बात का मुझे एहसास है कि इस घर से मेरा रिश्ता माँ के हवाले से बहुत मायूब और नाजेबा है, जो मुझे नागवारा और नापसंदीदा लगता है। मुझे यहाँ रहना अच्छा नहीं लगता। आप आने वाले लोगों से मेरा तारुफ दूर की मरहूम अजीज़ा की बेटी कहकर करवाती हैं। उस लम्हे आपकी आंखों में आने वाली नमी मेरे दिल में घाव डाल देती है। मुत्तज़ात उन लोगों की निगाहों के बेयकीनी छलकाते बहुत कुछ समझ जाने वाले तासुरात मुझसे बर्दाश्त नहीं होते आंटी। बंदा बेशुमार गुनाह करे, फिर सिद्क़ के दिल से अल्लाह से गुनाहों की माफ़ी मांग लेता है तो वो रब माफ़ कर देता है, मगर बंदों को कभी नादानी में किसी के गुनाह के बारे में इल्म हो जाए तो वो बंदे माफ़ नहीं करते। और बदकिस्मती से मेरी माँ ऐसे ही गुनाह की मुर्तकिब हुई थी। इतने बेहतरीन ससुराल और आराम आसाइश छोड़कर वो खुद को तबाह कर गई और साथ कितने ही अपनों को तबाह कर डाला। आखिरी सांस तक उन्होंने अपने गुनाहों का कफ़ारा अदा किया है। मैं यहाँ रहूंगी तो आपके लिए भी कसक का बाइस बनूंगी और लोगों की आंखें जो कहती हैं कल को ज़बान भी बोलने लगेगी और मैं मैं नहीं चाहती जो दास्तान अम्मी के साथ दफन हो गई दोबारा जिंदा की जाए और उनकी रूह को नए सिरे से अजियत पहुँचे। इन पैसों को आप मुआवजा या किराया समझ कर रख लें। मैंने हॉस्टल में एक कमरा ले लिया है, कल से मैं वहाँ शिफ्ट हो जाऊंगी, प्लीज़ इनकार मत कीजिएगा। मुतवातिर बोलते बोलते उसकी आवाज़ भर आ गई थी। उसने पलकों तक आई नमी को छुपाने के लिए चेहरा झुका लिया। वो बहुत खुददार हसास लड़की थी।
Maaz लम्हे भर को अपने घटिया तर्ज अमल और बद अखलाक रवैये पर नादिम सा हो गया था। उसका जहन जो माँ के अलावा हर औरत का अक्स धुंधला गया था। वो दुनिया की हर औरत को बेवफा, हरजाई, मौका परस्त समझता था। उसने तालीमी मराहिल के दौरान भी किसी लड़की को लिफ्ट नहीं दी थी। अपने अक्खड़पन, सर्द मोहरी और खुश्क मजाजी के बावजूद वो लड़कियों में खासा मकबूल रहा था। बिजनेस में कदम जमाने के बाद उसने अपनी फैक्ट्रीज में सिर्फ मर्द हजरात को मुलाजमतें दी थीं। उसके ऑफिस में भी तमाम मर्द हजरात ही थे। सेक्रेटरी के तौर पर भी उसने खातून को रखना गवारा नहीं किया था। चची की बदकिरदारी और चचा की खुदकुशी ने उसके दिल में जहर ही जहर भर दिया था। चचा का इंतकाम लेने और दादी से किए गए अहद को पूरा करने के लिए उसे भरपूर जद्दोजहद करनी पड़ी थी। चची के रिहाइश गाह का पता उसे चचा की डायरी से मिल गया था। उसने उस बोसीदा और गंदे से इलाके में वाक़ उस घर के बेशुमार चक्कर लगाए थे। हर दम उसे वहां ताला मुंह चढ़ाता मिला था, मगर वो फौलादी असाब और मजबूत कुव्वत इरादी का मालिक था। वो कई साल तक वहां चक्कर लगाता रहा और फिर एक दिन उसे दरवाज़ा खुला मिल गया। उसको वहां एक बूढ़ा मिला था जिसने बताया कि वो इस घर का मालिक है। यावर के बारे में वो नहीं जानता था कि वो कहाँ है, अलबत्ता उसकी शख्सियत और बड़ी सारी कार से मरूब होकर यावर के भाई के घर का पता दे दिया था। उसे मतलूबा घर ढूंढने में परेशानी नहीं हुई। उसने वहां एक मुलाजमा से तमाम मालूमात ले ली थी। मुलाजमा ने बताया कि यावर की बेटी कंदील की शादी है कल अशरफ साहब से। यूं वो मुलाजमा को पचास हजार के एवज खरीद चुका था और मुलाजमा ने उसकी मुश्किल आसान बना डाली थी। कंदील, ये कैसे सोच लिया आपने, मैं आपसे पैसे लूंगी? वो खुफकी से बोली। काबिल एतराज़ बात नहीं है आंटी, वहां रहते थे तो चची को भी हजार रुपए माहवार देती थी। यूं तो सगा रिश्ता था, मेरे बाप का घर था वो। आपसे ऐसा तो कोई रिश्ता नहीं है। ऐसे ना कहो कंदील, नौरीन से रिश्ता देवरानी होने का ख़त्म हुआ था, बहन का ताल्लुक तो आज भी कायम है। बहन को खो दिया मैंने, अब उसकी निशानी को खोने की हिम्मत नहीं है मुझ में। आइंदा ऐसा कभी मत कहना। वो उसे सीने से लगाकर रो दी थी। Maaz ने बेचैनी से पहलू बदला। मामा, ये अगर जाना चाह रही हैं तो आप जाने दें, मेरे ख्याल में ये दुरुस्त कह रही हैं। Maaz, मेरे जख्मों पर नमक मत छिड़को, अगर मरहम ना रख सको तो। मुझे ऐसा लग रहा है मामा जैसे आपने मेरे खिलाफ महाज कर लिया है। मेरे हर अमल पर आपने इख्तलाफ बराए इख्तलाफ, मुखालफत बराए मुखालफत की पॉलिसी अपना रखी है। सोचती नहीं हैं आप। वो खफा खफा सा नाराज सा वहां से उठकर चला गया। कंदील सुन सी बैठी रह गई।
Maaz की नफरत पहले दिन से ही उस पर अयां हो गई थी। हस्बे प्रोग्राम वो दूसरे दिन वहां से जा न पाई। आंटी का ब्लड शुगर शूट कर गया था। उन्हें शोबा इंतहाई निगहदाश्त में रखा गया था और वो तीसरे दिन सुबह होश में आई थी। आंख खोलते ही उन्होंने कंदील को पुकारा था। मुझे छोड़कर तो नहीं जाओगी ना? उसका हाथ पकड़कर वो आंसुओं के दौरान बोली थी। उसने बेइख्तियार नफ़ी में गर्दन हिला दी थी। उनके चेहरे पर इत्मीनान सा छा गया था। फिर उन्होंने दाएं बाएं खड़े उमैर और Maaz को प्यार किया था। उमैर इस अरसे में गुमसुम होकर रह गया था, जबकि Maaz को उसने पहली मर्तबा परेशान और बदहवास देखा था। वो एक लम्हे के लिए सुकून से नहीं बैठा था। इस अरसे में उसकी बेचैनी, परेशानी, इज़्तिराबियत माँ से मोहब्बत का बेमिसाल सबूत थी। डॉक्टर ने कहा था किसी गहरे सदमे की वजह से आंटी का ब्लड प्रेशर शूट कर गया था, जो दिल के लिए इंतहाई नुकसानदेह हो सकता था। तुम्हारी वजह से मामा शदीद तकलीफ में है, अगर उन्हें कुछ हो गया ना तो समझ लेना तुम्हारी जिंदगी की घड़ियां भी पूरी हो चुकी होंगी। उसने अंगारे बरसाते हुए शोले उगलती आंखें उसके रोए रोए परेशान चेहरे पर डालते हुए वार्निंग दी थी। आंटी घर पर आ गई थी। अस्पताल से ब्लड प्रेशर उनका नॉर्मल हुआ तो शुगर हाई हो गई थी और वो उनके साथ साए की तरह रहने लगी। उनकी दवा, गिज़ा, आराम का पूरा ख्याल रखती थी। उनके बिस्तर पर पड़ते ही पूरे घर की जिम्मेदारी उस पर आ गई थी। हर काम के लिए मुलाजिम थे और उन्होंने आंटी की तन्हाई और बीमारी से फ़ायदा उठाकर हर जगह बेतरतीबी फैलाई हुई थी। उसने उनके सर पर सवार होकर सफाइयां करवाईं, सेटिंग तमाम कमरों की बदलवाई, माँ सिवाय राहील और Maaz के कमरों के। घर बिल्कुल नया नया लश पश करने लगा था। आंटी ने उसे बहुत सारी दुआओं से नवाजा था। उमैर और और ज़्यादा उसका गर्वीदा हो गया था। कॉलेज से आने के बाद उसका वक्त उसके साथ गुजरता। शाम को वो अपने दोस्तों के साथ क्रिकेट खेलने चला जाता। Maaz और उसके दरमियान बेगानगी और खामोशी की वही दीवार खड़ी थी जो अव्वल रोज़ से दोनों ने खुद कायम की थी। अलबत्ता उसने अब उसकी मौजूदगी में कमरे में बंद रहना छोड़ दिया था। नाश्ता और रात के खाने पर साथ बैठता था और खाने के दौरान उमैर की तालीमी सरगर्मियों की रिपोर्ट बाकायदगी से लेता था। आंटी की तबीयत नासाज होने के बाइस उसने फैक्ट्री से दो हफ्तों की छुट्टी ली थी जो आज ख़त्म हो गई थी। आंटी की तबीयत पहले से बेहतर थी, लेकिन अभी कमज़ोरी बहुत थी उनमें। वो उन्हें छोड़कर नहीं जा सकती थी। उसने मज़ीद एक हफ्ते की छुट्टी लेने का इरादा किया और फ़ोन के ज़रिए सर को मतला करने लगी। उसकी छुट्टी के जवाब में वहाँ से जवाब मिला, उसकी हमेशा के लिए छुट्टी कर दी गई है, वो यहाँ आने की जहमत न करे, क्योंकि उसकी सीट पर नई सुपरवाइज़र तैनात हो चुकी थी। दूसरी तरफ से गोया धमाका हुआ था। उसे अपनी समात पर यकीन न आया। उसके बॉस बहुत अच्छे थे, अम्मी की वजह से और फिर उसकी बेहतरीन कारकर्दगी की बिना पर वो उसकी बहुत इज्जत करते थे। दूसरी वर्कर्स के मुकाबिल उसे ज़्यादा मराआत हासिल थी वहाँ। अब उन्होंने ही कितनी बेमुरव्वती और बदलिहासी से कह दिया था कि उसकी वहाँ ज़रूरत नहीं है।
एक्सक्यूज मी, रिसीवर रख दीजिए। दूसरी तरफ से कॉल ऑफ हो चुकी थी। वो जो दुख और सदमे के ज़ेर असर रिसीवर कान से लगाई खड़ी थी, गंभीर और संजीदा आवाज़ पर चौंक के निगाहें उठाई। वो फ़ोन स्टैंड के करीब रखे सोफे पर बैठा उसकी सिमत ही देख रहा था। उसने बेसाख्ता निगाहें झुका ली। कमरे में पर्दे पड़े हुए थे, दरवाज़ा भी बंद था जिससे खासी तारीकी छाई हुई थी। उसके धीमे मुस्कुराते लब, तमस्खुराना निगाहें इस बात की गवाह थी कि वो सब सुन चुका है। मारे तौहीन के उसकी आंखें भर आई थीं। वो यकलख्त वहां से निकल आई और बाहर रेलिंग के पास बैठकर खूब रोई। उसे शदीद दुख था मुलाज़मत छूट जाने का। इतनी बेहतरीन मुलाज़मत हर बार नहीं मिलती, बल्कि छोटी मोटी भी मुलाज़मत आजकल आसानी से कहाँ मिलती है। फैक्ट्री में अम्मी की वजह से बाआसानी बिला किसी तरद्दुद के वो सिलेक्ट कर ली गई थी। अब कौन था जो उसके लिए तगोदो करता? आंटी पर बोझ बनना उसकी खुददारी पर गवारा नहीं था। इज्जत नफ्स उसे अज़हद अजीज थी। Maaz, कब तक इस घर का आंगन सूना और वीरान रखोगे? क्या चाहते हो मैं अपने पोते पोतियों को हंसता खेलता देखे बगैर ही दुनिया से चली जाऊं? वो हसरत ज़दा लहजे में गोया हुई। मामा, ऐसी बातें क्यों करती हैं आप? उसने उनके करीब बैठते हुए खुफकी भरे लहजे में कहा। मुझे कहते हुए अरसा गुजर गया है बेटा, मेरे बीमार वजूद में अब ताकत नहीं रही इस घर को संभालने की। मुलाजमों के सपुर्द घर करके आपने देखा है ना, क्या घर का नक्शा बिगाड़ दिया था। मुलाजमों को सिर्फ तनख्वाह से गर्ज होती है, घर से नहीं। घर का ख्याल घर वाली ही कर सकती है, उन्होंने धीमी आवाज में कहा। मेरा प्रॉब्लम मालूम है मामा आपको? मैं किसी औरत पर यकीन नहीं कर सकता। मेरा इरादा नहीं है कभी भी शादी करने का। उसके वजीह चेहरे पर शिकने थी। उमैर की स्टडी मुकम्मल होने दें, फिर अरमान पूरे कर लीजिएगा। दो साल का अरसा दरकार है उसे इंजीनियर बनने में। फजूल बातें मत करो Maaz, क्या तुम्हें अपनी माँ पर भी एतमाद नहीं है? अगर हर औरत तुम्हारे नजरिए के मुताबिक आवारा, बदचलन, बदकिरदार है तो बेटा ये दुनिया कब की तबाह हो चुकी होती, फिर कोई घर ना बसता। औरतों का वजूद दुनिया से सिमट कर कब्रों में दफन हो चुका होता। आप जल्द अज जल्द सेहतयाब हो जाएं, फिर सोचेंगे। उसने हंस पे आदत उन्हें टाला। बहलाओ मत मुझे, मैंने आपके लिए लड़की पसंद कर ली है। वो उसकी तरफ देख कर बोली। कौन? उसके चेहरे पर कुछ रंग छाए थे। उनका झुकाव वो समझ गया था। कंदील, हस्बे तवक्को जवाब मिला। वो मुश्तिल होकर खड़ा हो गया। क्या हुआ? कंदील ही वो लड़की है जो इस घर की बेटी की तरह संभाल कर सकती है और कोई बुराई भी नहीं है उसमें। खूबसूरत, खूबसीरत, तालीम याफ्ता और सुघड़ है। हाँ, अगर आपको ऐतराज़ है तो फिर ज़बरदस्ती नहीं करूँगी। उमैर से वो साल भर छोटी है, उमैर को राज़ी कर लूँगी। वो उसके चेहरे के उतार चढ़ाव देखते हुए सुकून से बोल रही थी। अभी उमैर पढ़ रहा है, उसका करियर डाउन हो जाएगा मामा। उस जादूगर लड़की ने ऐसा क्या जादू किया है जो आपको उसके अलावा कोई और नजर नहीं आता?
झुंझुलाहट से बुरा हाल था उसका। मोहब्बत और ताबेदारी, खलूस और खिदमत गुजारी, आला इखलाक बजाते खुद बड़ा जादू है। मुझे उसकी इसी मोहब्बत और खलूस ने लूट लिया है। उमैर को बुलाओ, मैं उससे बात करूं। जब तक वो पढ़ रहा है तब तक निकाह कर देंगे, रुखसती उसकी पढ़ाई के बाद कर देंगे। इस तरह कोई एतराज़ भी ना करेगा जवान बच्ची के बिला रिश्ता घर में रहने की। उससे बात की है आपने? वो मान जाएगी? उसे फरार की नई राह नजर आई। उसकी फिक्र मत करो, उसे समझाना मेरा काम है। उनके लहजे से नाराजगी झलकने लगी। मामा, ये किसी तरह मुमकिन नहीं है। बाहर कर दें आप उसकी शादी। मशवरा नहीं मांगा है मैंने तुमसे। उसे तुम दोनों में से एक की बीवी बनना है, ये मेरा फैसला है। और जिसने मेरा फैसला नहीं माना मैं उसे दूध भी नहीं बख्शूंगी अपना। मामा, ये क्या कह रही हैं आप? उनकी आखिरी बात पर वो लरस कर रह गया था। फिर एक लम्हे वहां नहीं रुका, तेजी से कमरे से निकल गया। घर की फिजा घुटी घुटी सी थी। अफशीन बेगम खामोशी से बेटे के जवाब का इंतजार कर रही थीं, जिसने इस मामले में बिल्कुल ही बेगानगी इख्तियार कर रखी थी। उसका रवैया उनके साथ पहले जैसा ही था, मगर उन्होंने सर्द रवैया रखा हुआ था। उसे देखते ही वो गहरी चुप साध लेती थी। फिर जैसे पत्थर से पानी झरना बनकर निकल पड़ता है, सहरा में फूल खिल उठते हैं, बंजर जमीन में सब्जा लहलहाने लगता है, इसी तरह उसने महसूस किया उसे अब घर आने की जल्दी रहती है। घर में दाखिल होते ही निगाहें उसको ढूंढने लगती हैं। वो जो खुद को बहुत संग दिल मजबूत समझता था, क्या मालूम था दिल शिकस्त खाएगा तो किससे, जिसका बदतरीन दुश्मन रहा था। जज्बों से फरार हासिल करने में नाकामी ने उसे शुश्तर कर दिया था। वो अपनी कैफियत किसी पर आया नहीं करना चाहता था। कंदील, घर से बाहर भी निकलती हो कभी? हर वक्त रोबोट बनी रहती हो तुम। उमैर आ जाए अभी तो कुछ देर के लिए बाहर चली जाना। बाहर निकलने से तबीयत पर अच्छा असर पड़ता है। उन्होंने करीब बैठे चाय पीते Maaz को नजरअंदाज करके कहा। Maaz को जो वो जताना चाह रही थी, उसके चेहरे के बदलते तासुरात से उन्हें बखूबी अंदाजा हो गया था कि वो उनकी बात की मायनी खेजी समझ चुका है। मैं घर में ठीक हूँ, मुझे घूमना फिरना अच्छा नहीं लगता, उसने चाय का मग उठाते हुए कहा। इस उम्र में क्या खुद पर तुमने बुढ़ापा तारी किया हुआ है? सारी जिंदगी सिर्फ खिदमतों में ही गुजार दोगी। पहले अपनी अम्मा की खिदमत करती रही थी, अब मुझ में और घर में लगी रहती हो। अपने आप पर भी तो तवज्जो दिया करो, अपने बारे में भी तो कुछ सोचा करो बेटा। उनके लहजे में हलावत थी। उसकी आंखें भीगने लगीं। वो अपने बारे में क्या सोचती, अब कुछ बचा ही क्या था।
सुनो, शाम को तैयार हो जाना। मामा कह रही थी तुमको घर से निकलकर सैर तफरी भी करनी चाहिए। वो दुरुस्त कह रही थी, ज़िंदगी में अगर जमूद तारी हो जाए तो ज़ीस्त भारी पत्थर बन जाती है। बेरंग, बेनूर, बेहिस इंसान पत्थर नहीं है। इसीलिए ज़िंदगी में ज़िंदा दिली ज़रूर होनी चाहिए। उमैर के एग्ज़ाम्स होने वाले हैं और मुझे भी तुमसे ख़ास बातें करनी है। वो हैरानगी और बेयकीनी के समुंदर में गोता ज़न थी। अभी उससे वो शख्स मुखातिब था जो उसकी शक्ल देखने का रवादार भी न था। कितने खूबसूरत अंदाज में उससे मुखातिब था। उसका दिल बुरी तरह धड़कने लगा। शाम फ़रकत का बाब रहने दे, दिल की सादा किताब रहने दे। तेरी आंखों में पढ़ लिया ऐ सबा, मेरे ख़त का जवाब रहने दे। कैसे जलवों किताब लाऊंगा, अपने रुख पे नकाब रहने दे। उनको देखा तो बेखुदी छाई, अब तो साकी शराब रहने दे। तुझको खुशियां नसीब हों जालिम, मेरा खाना ख़राब रहने दे। राह उल्फत में साथ चलने का हमने देखा जो ख्वाब रहने दे। शहर खूबा की बात कर आज़ाद, जिक्र हुस्न शबाब रहने दे। कंदील, Maaz की वजह से ही तुम्हारा घर बसते बसते रह गया था, लेकिन उस वक्त की Maaz की गैर दानिशमंदी आज की अक्लमंदी में ढल गई है। रहमत बाबा ने मुझे बताया था, अशरफ साहब तुम्हारे चचा के हम उम्र थे और तुम्हारे चचा ने बिजनेस के खसारे के बाइस ये रिश्ता तय किया था ताकि तुम्हारी सूरत में वो अपना कर्जा माफ़ करवा सकें। मुझे खुशी है तुम फरेब से बच गई हो। Maaz जवान है, खूबसूरत है, मुआशी लिहाज से मुस्तहकिम है, उसके लिए लड़कियों की कमी नहीं है, लेकिन मैं Maaz की दुल्हन के रूप में सिर्फ तुम्हें देखना चाहूँगी। अफशीन बेगम अंदर Maaz की गुफ्तगू सुन चुकी थी। बाहर आकर वो कंदील को समझाने लगी, आंटी ये किस तरह हो सकता है? आप जानती हैं वो मुझे नापसंद करते हैं और मैंने भी कभी इस अंदाज में नहीं सोचा। वो अज़हद इंतशार का शिकार हो गई। मर्द की नापसंदीदगी पसंदीदगी में बदलते देर ही कितनी लगती है। आदम की पहली चाह, पहली ख्वाहिश, पहली ज़रूरत वजूद ज़न थी और यह हकीकत है। औरत के बगैर तो जन्नत भी मुकम्मल नहीं है, फिर मेरे बेटे की ज़िंदगी किस तरह मुकम्मल हो सकती है किसी खूबसूरत और खूबसीरत लड़की के बिना। माजी की बातें फरामोश कर डालो। आंटी उसे सीने से लगाए बिल्कुल सगी माँ की तरह समझा रही थी और वो ख्वाब और यकीन के दरमियान थी।
ब्लू क्रोएशिया नेट के दुपट्टे और कमीज पर दीदा ज़ेब कढ़ाई थी, शलवार सिल्क की थी। इस सूट में उसकी सफ़ेद रंगत खासी चमक रही थी। आंटी ने ज़बरदस्ती सूट के हमरंग जरकून का नाजुक सा सेट पहना दिया था। होंठों पर पिंक लिपस्टिक से उसका सादा हुस्न दमक उठा था। उसे आज अपना आप कितना अजीब अजीब से लग रहा था। चंद घंटों में ही काया पलट कर रह गई थी। आंटी ने उसे अपने सामने तैयार करवाया था। वो इस वक्त एक बेहतरीन दोस्त होने का रोल प्ले कर रही थी। उसे अजीब सी घबराहट हो रही थी। गो के आंटी ने खुलकर बात क्लियर कर दी थी, फिर भी उसे नाफहम सी बेचैनी थी। Maaz उसे पार्क में ले आया था। रास्ता खामोशी में कटा था। रात की तारीकी धीमी धीमी फैल रही थी। मौसम अच्छा था। आसमान पर पूरा चांद अपनी चांदनी लुटा रहा था। बेशुमार चमकते दमकते सितारे दिलकशी का बाइस थे। वहां आरास्ता रात की रानी के बेशुमार पौधों में खिले फूलों से फिजा बहुत मुअत्तर और खुशगवार थी। बच्चों, बड़ों, जवानों, बूढ़ों के हजूम वहां फैले थे। ज्यादा रश झूलों की साइड पर था। खासा पुररौनक और पुरशोर माहौल था। Maaz घास पर बैठ गया। साथ उसे भी बैठने का इशारा किया। ये गोशा कुछ तारीक और सुनसान था। मुझे बात घुमा फिरा कर करने की आदत नहीं है और ना ही फिल्मों हीरो की तरह प्यार भरे डायलॉग्स बोल सकता हूँ। कुछ तौक़ुफ़ के बाद उसकी गंभीर आवाज़ उभरने लगी। चेहरा झुकाए, घबराई, लजाई सी कंदील उसके बेबाक लहजे पर हवास बाख्ता होने लगी। मेरी ज़िंदगी बहुत शफाफ और सपाट गुजरी है। मैंने किसी लड़की में कभी कोई दिलचस्पी नहीं ली या फिर किसी ने मुझे इस तरह मुतासिर नहीं किया था। उसने गहरी शोख निगाह उसके दिलकश चेहरे पर डाली। मामा का इसरार बहुत पहले से था कि मैं शादी कर लूँ, मगर मेरे जहन में कोई तस्वीर नहीं थी। मैं बहाने बनाता रहा, मगर अब मुझे भी एहसास हो रहा है इतनी बेरंग ज़िंदगी में खुशियों के रंग भर लेने चाहिए। तुम मेरा प्रपोजल ठुकराओगी तो नहीं? इतनी अहम और मुश्किल बात उसने इतनी आसानी से कह दी थी और निगाहें उसके घबराए, सटपटाए, बौखलाए चेहरे पर मरकूज करती थी। तंद खू, गरम मजाज, बेहिस Maaz का ये रूप बिल्कुल अनोखा और पुरवकार था। कंदील जो घास के तिनके नोच रही थी, एकदम ही ब्लश हो गई। उसने झुका सर मजीद झुका लिया। कंदील, मैं ज़बरदस्ती का कायल नहीं हूँ। शादी सारी ज़िंदगी का साथ का नाम है और इस मामले में लड़की की राय ज़रूर लेनी चाहिए। मैं जानता हूँ मैंने तुम्हें बहुत सताया है, मगर सुकून मेरा भी कायम नहीं रहा। वो मेरे ज़मीर की चुभन थी या तुम्हारी दी हुई बद्दुआएं थीं। मैं लम्हे भर सुकून और इत्मीनान से नहीं रह पाया। मुझे एक रात सुकून की नींद नसीब न हुई।
प्लीज़ माजी का बाब बंद कर दें। जो मेरे नसीब में लिखा था वो होकर रहा। उसने पहली बार लब कुशाई की। Maaz ने करीब आते वेटर को ऑर्डर दिया था। मैंने ज़िंदगी बहुत स्ट्रॉन्ग गुजारी है, किसी लम्हे कोई कमज़ोरी महसूस नहीं की, मगर आज महसूस कर रहा हूँ। तुम्हें खोने की हिम्मत नहीं रखता। अगर तुम मेरी ज़िंदगी में नहीं आई तो फिर किसी के लिए दरवाज़ा दरवाज़ा दिल वा नहीं होगा। Maaz अहमद जो कहता है वो करके भी दिखाता है। उसने उसका बर्फ़ हाथ अपने गर्म हाथों में लेकर पुरअज़्म और चट्टानी लहजे में कहा, हाथ छोड़ दें, लोग आ जा रहे हैं। उसने बौखला कर सामने चिकने फर्श की रविश पर देखते हुए कहा, तुम्हारे हाथ बहुत खूबसूरत हैं। वो उसकी घबराहट से लुत्फ अंदोज होता उसका मखरूती उंगलियों वाला हाथ देखता भारी लहजे में बोला, प्लीज़ छोड़ देना। कुछ मनचले उन्हें देखते हुए जुमले कसते गुजर गए थे। शर्म से उसका बुरा हाल था, जबकि Maaz मुस्कुराता हुआ हनूज उसका हाथ पकड़े बैठा था। हम्म, पहले बोलो शादी करोगी मुझसे? ये आप इकरार करवा रहे हैं या जुर्म का एतराफ़ करवा रहे हैं? वो खफा होकर बोली, जुर्म ही किया है तुमने माह बदौलत का दिल चुरा कर। एक बात बताएंगे? उसकी निगाहों की वालिहाना वारफंगी उसे डिस्टर्ब कर रही थी। एक नहीं एक लाख पूछो। वो नीम दराज हो गया। राहील चचा के कमरे में भूत का असर है, मुझे वहां। उसकी बात ख़त्म होने से कबल ही उसने बुलंदो बांग कहकहा लगाया था। सामने से गुजरते लोगों ने पलट कर उधर देखा। देखो, माइंड नहीं करना, वो उसकी तरफ झुक कर बोला। वो सारी हरकतें मैं करता था ताकि तुम खौफजदा होकर वहां से भाग जाओ। वो मास्क मैं लगाता था यार। चचा के कमरे की चाबी मेरे पास ही रहती है। मैं ही दरवाज़ा खोलता बंद करता। कह कहीं भी तुम्हारे कमरे की खिड़की के पास रुमाल में मुंह छुपाकर लगाता था ताकि नानी और मामा के कमरे तक आवाज़ ना जाए। मगर तुम बहुत बहादुर साबित हुई। वो कमरा छोड़कर मामा के कमरे में रहने लगी और मेरा बाकी का प्लान फेल हो गया। और सोचता हूँ अच्छा ही हुआ। आ- आप इस कदर चीटर हैं? ओ my God! कंदील हैरानगी से उछल सी गई थी। तुम्हारी फैक्ट्री जाने की ख्वाहिश मुझे हरगिज़ पसंद नहीं थी। मैंने तुम्हें खुद भी समझाया, मगर तुम मेरे खिलाफ भरी बैठी थी। मेरी बात पर मुश्तइल हो गई। मैं भी गुस्से में नामालूम क्या क्या बोल गया था, जिसका मुझे बाद में अफसोस हुआ कि बहरहाल मैं कम ज़र्फ और पस्त जहनियत का नहीं हूँ। मामा ने भी कहा कि अभी तुम सदमे में हो, मसरूफ़ हो जाओगी तो बहल जाओगी, मगर जानता था तुम बहलने वाली चीज़ नहीं हो। सो डायरेक्ट वहां से राब्ता करना पड़ा।
वो अपनी लायक और मेहनती वर्कर को छोड़ने पर राज़ी ना थे, फिर मजबूरन मुझे अपना असर रसूख इस्तेमाल करना पड़ा। तब कहीं जाकर वो तुम्हारी हमेशा के लिए छुट्टी करने पर रजामंद हुए थे। या अल्लाह, कितने ज़बरदस्त एक्टर हैं आप। सब कुछ करते रहे और घर में ऐसे बेपरवाह और अजनबी बने रहे। वो हैरानगी दर हैरानगी की जद में थी। अब ऐसी नज़रों से ना देखो, सब तुम्हारी मोहब्बत के ज़ेरे असर हुआ है। ये मोहब्बत है आपकी? मैं कितनी परेशानी में रही, इसका एहसास नहीं है आपको। वो बेइख्तियार रोने लगी। आंसू सरासर मुसर्रत और तमानियत के थे। उसकी सहरा जीस्त में फूल खिल उठे थे। उसे यकीन था, Maaz जैसा बुलंद हौसला और साबित कदम शख्स उसकी तमाम महरूमियों का अजाला कर देगा। अरे यार, खामोश हो जाओ, देखो सामने से वेटर सामान लेकर आ रहा है। मैंने कोई गुस्ताखी की तो तुम्हें ऐतराज़ होगा फिर। उसने शोखी से बढ़ते हुए कहा तो कंदील ने बर्क रफ्तारी से अपने आंसू साफ किए। Maaz के चेहरे पर भरपूर मुस्कुराहट दौड़ गई। ख़त्म शुद। So मेरे अजीज़ listeners, that was the end of the novel Rida e Arzoo by Iqra Sagheer Ahmad. Hope that you like it. अपना बहुत ख्याल रखिएगा, नेक तमन्नाओं के साथ। अल्लाह हाफिज़ and don't forget to subscribe to my channel. That's how you can encourage me.